लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें करें। झाल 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 हया जय गूओ कोई एल्गा हुआ Art झांकें पया हुआ झांकें एप तरह ज् sporण बड़े ताल यह कहानी दर्याए जेलम के एक किनारे पर जनम लेती है वो दर्याए जेलम जो हिंदोस्तान से शुरू होकर पाकिस्तान में बहर निकलता है जिसके नीले ठंडे पानी में इस पार एक पंड़त आचमन करके सुर्या नमसकार करता है तो उस पार एक मौलवी नमाज के लिए वजू अदा करता है गुद्रत के बेश्मार नेमतों की तरह ये दर्या का पानी तो इनसान इनसान में फरक नहीं करता फिर ये फरक इनसान के दिलों में क्यों हिना प्यार के उस पाउदे की कहानी है जिसे सीचा सवारा तो किसी एक मुल्क की मिट्टी ने पर जिसका खुश रंग कोई सरहद मेहदूद न कर सकी मटो जी हजूर वो टेंडर्स की फार में जवादी है जी नहीं अभी चंदर बाबू के दस्त खत लेने बाकी है भगवार जाने क्या होगा इस लड़के का जीजा जी इतना बड़ा कारोबार इस नालाइक के भरोसे छोड़कर खुछ और सिधार गया और इस पाजी ने सत्या नाज कर दिया पूरे प्यपार का दो ही बरस में दो बरस में चंदर बाबू ने कारोबार को बढ़ाकर तीन गुना कर दिया है खा़मोष मटो तीन गुना नहीं तेरा गुना आखिर भांजा किसका है क्या बात है मामा जी बड़े खुश नितार है क्यों मट्व अंकल खुश नहीं नाराज हूं क्यों कभी कोई काम वक्त पर करते हो यह टेंडर फार्म का बिज़वा हुए आखरी तारीक निकल जाने के बाद रिलाक्स मामा जी रिलाक्स नो टेंशिंस अराम से करते हैं अभी तो मैं यह पढ़ा भी नहीं है मामा जी जल्दी अफसर हो जाते है लोग अब तो मेरा दोस्त कफ्तान आ गया अब तो कफ्षफ होगी सॉरी पढ़ूगा बाद में आईये कफ्तान सुनिंदर साब आये चंद मामा जी आप तो पीछे ही बढ़ गाया तो बैट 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 आप आप भी मामा जी और सुनिदर क्या है जली लिया वही नाथिं मच रिली पेपर वर बगेर बस और कुष्टी यार बहुत दिन होगी शिकार बने गए यार आज शाम शिकार पे चले है क्यों आज चा हाई चांत हाई क्या वाद है यह लोगे वरी नाइस है देर होगई वह नवाज हो खोश हूँ मेरी जिन्दगी की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि मैं देर करता नहीं देर हो जाती है तो हाथ पे घड़ी बालो प्रॉब्लम साल्व हो जाएगी अब आज़त नहीं है और अच्छा ही है रूठे दिलबर को मनाने का मज़ा नहों तो जिन्दगी कितनी वेकार है क्यो बाते तो खूब बना लेते हो अब देर से आने की वज़े पूछ सकती हूं अब तुम यकीन नहीं करोगी कि ऐसी गारे काभी टायर पांचर हो सकता है बनाने में वक्त लग गया इसलिए देर हो गई अच्छा तो बाकी की शाम भी दूसरा टायर बनाने में गुजार ले न तू सब मतलब क्या बच्बन है चांड रुको तो मेरी बाद को सुनो मैं कुछ नहीं सुनना चाहती देर से आने की यही सजा है मेरे जागने से पहले हाइर मेरी किसमत मेरे जागने से पहले हाइर मेरी किसमत सो जाती है मैं देर करता नहीं, देर हो जाती है मैं देर करता नहीं, देर हो जाती है ओ मेरे साथ यही मुश्किल, पाई हुई मंदिल मेरे साथ यही मुश्किल, पाई हुई मंदिल मिल खो जाती है, मैं देर करता नहीं, देर हो जाती है आए किस पे भरोसा किया है, जो भीवान दिया छोटा किया है आए किस पे भरोसा किया है, जो भीवान दिया छोटा किया है ओ चाहा जब भी मैंने वादा निभाना, वस्त निवस्त पे धोखा किया है वस्त निवस्त पे जोखा किया है देर करनी की आदत, जाहत की तश्ती दुमो जाती है मैं देर करता नहीं, देर हो जाती है मैं देर करता नहीं, देर हो जाती है मैं देर करता नहीं मैं देर कर दोटाम प्रपूला के लगाज है बीट गए कितने वासम सुहाने प्यारे करने के रंगी जमाने बीट गए कितने वासम सुहाने प्यारे करने के रंगी जमाने मौसम तो आते जाते रहेंगे आया मैं तो रुठा दिल बर मनाने मेरी हालत पे देखा, सबनों भी आँसो मेरी हालत पे देखा, सबनों भी आँसो रो जाती है मैं देर करता नहीं, देर हो जाती है वो मेरे जागने से पहले खाईर मेरी किसमत सोजाती है तुम मेरे करते नहीं तेर हो जाती है चन्मी क्या हुआ चिला क्यों रहे आप चिला रहा अपनी लाड़ी बेटी के कारणा में सुनोगी तो गले में फंदा डाल के लटक जाओगी क्यों ऐसा क्या किया है उसने कॉलिज का नाम लेकर घर से निकलती है और ना जाने कहा का बटकती पिरती है एक चंदर नाम के हवारा छोकरे के साथ हर्गिस नहीं पापा चंदर एक अच्छा और शरीफ लड़का है मुद तोड़कर रख दूंगा मैं तुम्हारा शरीफ घर के लड़के भले घर की लड़कियों को बैका कर चंगलों में गुमाने ले जाते है जबाब दो हो सकता है कि मैं उसे गुमाने ले जाती हूं क्या तो बात इस हद तक पहुंच चुकिये है चान्नी जी जी पापा मैं उस लड़के से मिलना चाहता हूं तो तुम उससे जिंदगी में दुबारा नहीं मिलोगी समझी मुझे मन्जूर है एक रास की बात बताओं मैं तुमसे बेहत प्यार करता हूं ओ फो चंदर तुम क्या जिंदगी भर मुझे यूहीं सताते रहोगे आ ओ यानि कि तुमने जिंदगी बर मेरे साथ रहने का फैसला करी डारा क्यों वाकई चंदर मैंने तुमसे बड़ा बैमान और कोई नहीं द आता हूं बात क्या है चकर क्या है और यह क्या है घरी है वो तो मुझे भी दिखाई दे रहा है लेकिन मैं बड़ा अंकमफिटबल फील कर टॉइस से मुझे मुझे इसकी आदत नहीं है चार्मी आदत नहीं है तो डाल दीजिए क्योंकि कल तुम्हें ठीक पांच मजे मेरे घर पहुंचना है क्यों पापा ममी तुमसे मिलना चाते हैं तो मैं घंटा पहले तुमारे गेट के सामने ख़रा रहूँगा और जहां पांच मुझे शहना ही बजाते वें रवे इंटर करूँगा तुमारे भाप ममी के पेर चुऊंगा तुमारे हाथ पकड़ूगा रहा अब तक तो मुझसे पुछके कपड़े पहनती थी और लड़का भी मुझसे पुछके पसंद किया है कम ओन मम्मी बताओ नौ यह क्या पागल पर यह जदे कोई आया है बताओ नौ जा जा देख Good evening तुम इसने जल्दी के से आगए लो, देर से आओ, तो गुस्ता, जल्दी आओ, तो गुस्ता अर वे तुम्ही निहीं तो कहाते कि तुम्हारे पापा वक्त के बड़े पाबंद है अँआँटी जी तो नहीं कि एक गंटा पहले से पहुंचो तुम तो पांच बचे आप इनको द्राइंग रूम में बठाओ अभी आई तुम आप महादेव आप परिशान मत होईए रिलाक्स लाक्स मैं आपका पेटा हुआ आपके सब किचिन में बढ़ हुआ अच्छा एक बात बताईए आप बना क्या रहिए अभी हाद बताऊँ रिलाक्स में घर में हूँ अपनेगार वह बनाया आउंटी आपने कभी पालक की मत्री बनाई है लोग खाना बनाने को हिना मामूली से काम समझते हैं जबकि यह कला है कुकि इस उस क्रेडिवार्ट नाइuhan हाँ, वो तो है, मगर पालक की मठ्रिया? बिलकुल, आउंटी, मठ्रिया और वो भी? पालक की. वाँ बाभी जी, वाँ, ये मठ्रियां चापने बहुत येशी बनाई है. पालक की है, चंदर ने सिखाई है. पालक की? जी हाँ, because cooking is a creative art, है न? अगर पालक की मठ्रियों पर बात्चीत पूरी हो गई हो तो, अद्रक के पुडिंग या प्यास के हलुए पर बात्चीत चुरू करें. आपका चिर्णा तो मुनासिब है ही, क्योंकि खुद तो आप एक कप चाए भी नहीं बना सकते. बना क्यों नहीं सकता, बशर्ते आप बादा करें कि मेरी बनाई हूँ चाए पीकर दिखाएंगी? हाँ, तो बर्खुरदार, आप बारा मूला से शिरीनगर तक दो घंटे का सफर तैक करके, रोज चान्नी से मिलने के लिए आते हैं? जी, जी नहीं सर, दरसल एस्टेट के काम से आना ही पड़ता है तो चान्नी से भी मिल लेता हूँ. अच्छा-च्छा, यानि यूँ कि काम से आते हो तो सोचते हो कि लगे हाथ चान्नी से में मिल लिया जाए? जी ऐसने वह दरसल चान्नी से मिलने आता हैं और साथ में काम भी हो जाता है हा, i see जी यानि चान्नी से मिलने आते हो तो काम भी हो जाता है side by side वरना काम की कोई खास अहमीध नहीं है जी काम की अहमयत क्यों नहीं रहाएगे , काम तो काम होता है बलकि मेले तो चांदनी समिलने की कोई खास सहम्यत नहीं है जी जी सर ऐसी बात नहीं है, दरवसल मैं समझ गया, मैं समझ गया, आप फजूल मुझे उलचा रहे हैं मैं तुम्हें क्या कर रहा हूँ जी, जी कुछ नहीं, I'm sorry sir जी, क्या मुझे ऐसे रगा, आपने मुझे से कुछ कहा है तुम अभी रुखोगे, जी नहीं, मैं चलता हूँ बास भी करो, राजन मिया, आप बहुत हो चुका ऐसा है बर्कुरदार के इस कमभक ने तुम्हारे बारे में पहली ध्रयाफ्ट कर लिया था और ये जो कुछ भी कर रहा है, नाटे कर रहा है, पसंद तो तुम्हें पहले ही कर चुका था जी ओ, पापा सर ये जाननी, चंदर को बाहर तक छोड़ कर नहीं होगी जी पापा क्यों ठैंक यू, किस बात वहा है और आपने मुझे चक्कर में दॉल दिया था पापा कैसी रही खुब रही तारीख प्रै कर लो कियो बाबु सब्सीने चूट गये ना पापा के सामने तुम तो बिलकु नवस हो गय थे अरे आप सची बात बताओंगा, तो तुम मानोंगी नहीं, वो घ्या, कि तुम्हारे मम्मीद को मनाने के लिए, जैसे कोटिंग जरूरी थाु कि पापा का दिल जीतने के लिए, वह जरूरी था, यह उन के सामने घर जाओ, हार जाओ, वरन किसके सामने दरता हूं, अब इतने अच्छे एक्टर तो तुम हो नहीं क्या मदब मतलब ये कि अब चो तुम कर रहे हो न ये है एक्टिक पापा के सामने तो सच मुछ होश बुड़ गए थे तुम्हारे क्या हुआ सच तो यही है चांद एकपल के लिए लगा कि बस सब खतम खोड़िया मैने अपनी चांद को चंदर हाँ चंदर उस एकपल में पता चला कि तुम किती कीमती हूं मेरे लिए कि तुम्हे कभी खोना पड़े या तुमसे चुदा होना पड़े तो मैं जीनी पाऊंगा तुम्हारे बिना बस बस चंदर तुमसे लग होकर मैं नहीं चीज़ सकता चांद मैं नहीं चीज़ सकता चली चली गाड़ी में बैठीए और थोड़ थोड़ समानेते चलीए आई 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 चंदर बैटे हैं हम सगाई का शगून लेकर श्तिर्विकर चलते और तुम मट्टू के साथ आजा मामाजी क्यों मैं भी आपके साथ निकल बढ़ू शर्म कर शर्म दूला के सबसे पहले पहुँचता है और शकल देखा शेव कर नहाजा के शेव कर नहाजा के दो मिनिट का काम है मामाजी आप लोग चली ना अरे अभी तक लाइट्स नहीं लगी रामु जल्दी से जाकर उन्हें फोन करो जी साब अभी करते तो केज का काम अभी तक शुरू नहीं हुआ अरे यहां का काम होता रहेगा तुम उपर चाल कर बागी का इंतिज़ाम देखो आओ मेरे साथ अफो मेरी काड़ी निग रखंग ए मेरी कारी में गए मेरे कारी में एख अरे मेरे काड़ी है क्या वा भरीवा अल्लाह बचाए बुरी नजर से बेलकुल शेहजादी जैसे लग रही है हमारी रानी ब्तिया बढ़ा किसमत वाला है वो लणका लड़के को देखोगी आंटी, तो कहोगी बड़ी किस्मत वाली है हमारी जाननी भी टिया क्यों Mr. चंदर परकाश, situation is under control. आप बिलकुल फिकर मत कीजिए। शुकर है। सर आप यहां से निकल लिए, बाकि यहां का मामला मैं सब संभाल लूगा। मैं चलू बीटिया को तयार होकर आगी राजन मी यहां, लेकन चंदर अब तक ही नहीं आया। उसके मामा और सुरेंदर फोन पर पता करने गए है। ओ, क्या हुआ। चंदर निकल चुका है मामा जी, चलिए। क्या हुआ। जिसम से जान जुदा होगी क्या कभगा होगे। तेर नहों जाए करी देर नहों जाए। आज़करी के मेरा मन ढप राए। देर नहों जाए कहीं देर नहों जाए। आज़करी के देर नहों जाए। तेर नहों जाए कहीं देर नहों जाए। हर बात का वक्त मुकरर है हर काम की साथ होती है। तर वक्त गया तो बात गई बस वक्त की इकमत होती है। तेर नहों जाए कहीं देर नहों जाए। जाए। रस्ता रोक कभी काली घटाने। घेरा डान कभी भेरन भवाने। बिजली चमक के लगी आँखे दिखाने। बदल है कैसे कैसे तेवर बजाने। सारे वादे इरादे बरसात आके धो जाती है। मैं देर करता नहीं देर हो जाती है। बिलना हो जाए करी बिलना हो जाए। आजारे इमे दो मन कपड़े। बिलना हो जाए करी बिलना हो जाए। दिल दिया एदवार की हदती। जान दी तेरे ब्यार की हदती। मर गए हम खुली रही आखे। ये तेरे इंतदार की हदती। कर दो चुकी है आजा पर बनी है। पैपिर सजी है आजा के री कमी है। आजा के देर न हो जाए करी दिल दिल न हो जाए। आजाए माही तेरा रस्ता बीक दिया। आजाए माही तेरा रस्ता बीक दिया। रस्ता बीक दिया। आजाए माही तेरा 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 रस्ता बीक दिया। रस्टता उनी तिदिया, रस्टता उनी तिदिया बाजा बे मानी तेरा रस्टता उनी तिदिया बाजा बे मानी तेरा रस्टता उनी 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 तेरा चान्नी, तु चीखी क्यों, मामी, क्या हुआ बेती? क्या हुआ, कुछ तो हुआ है, जरूर कुछ हुआ है, भगवान, पिर चद्दर की रक्षा करना के सकतर जर्कष तो हुआ है, जरॉर के लिसा दृकति के वALKना लॉर्कष हुआ। करना लॉर्कष यॉकि क्तुछ क्या क्या थास्ट हुआ dar लॉर्कष यॉर्कष, जरॉर्कष यॉर्कषै यार साहिबल जमालो बया सैयदुल बशेद मिन वजह कल मुनीर लकद नौवर लकमर लायम के नुस्तमाह कमा कान हक हूँ बाद भी खुदा फुजग तुई खिस्ता मुक्त से मरहावा सैयदे मक्की मदनी युल अरबी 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 हो के मायूस तेरे दर से तवाली न गया खाली हाद आया मगर लोट गी खाली न गया हो के मायूस तेरे जर से सबाढ़ी न गया हाली हाथ हाया हदल लौत की ठाली न गया है तुही अफ़व लिंसान तु महभूब- खुडा है पुशी लखबी हाश्मी ओ मुत्तलभी दियो जादो दिवायत के अज़ब खुश्मग भी मर्हवा सेयदी मक्की मदनी उल अरबी बढिखा हो। मर्हो कुषिरम बिहिन् प्यारी कुष रंग ही ला जिन्द आली में कोई रंग नही मेरे बिना में हूँ कुष रंग ही ला प्यारी कुष रंग ही ला में मुई ठाला काल भा जाँ साला कुष रंग ही ला जामा्री कोष रंग ही ला मैं हो इत्वाना भलबप तरा जद ने राद़न प्यार ही मेरी सुगा, प्यार ही मेराचन प्यार ही मेरी सुगा, प्यार ही मेराचन यार जर्फना, मेरी देड़ तर्क एंदेना मेरी खुषिर्म एंदेना यार जर्री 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 खुषिर्म एंदेना बच्चपन की लगन मैं जवादी की लखी डूलियां की उखी जिनके हाथों में रची डूलियां की उखी जिनके हाथों में रची हर सुहावन ये कहे शुख है तेरा संग हीना मैं हूँ कुषिरंग हीना तारी कुषिरंग हीना एक हीना अभाचान, बबचान किया, किया, किया हुआ? बगजान, बोदेगे, बाख, खालीदे! अक्षा, जमने, रजा, उचादेशे! खान बाबा, यह भी जिन्दा है? जिन्दा है? खालीद, बेभी गुल को खबर कर दो फराल हमार घर आजाए! हाँ! क्या हो गया तुमारी हिकमत को, बीबी गुल? सुभा से शाम हो गई और अभी तक ये बेहोश है! क्या? तुम तो ऐसा करो, खान भाए, कि वो जो उदर सदर अस्पताल है, वहां से विलाई धी हकीम को बुला लो, वो फॉरण शी कर देगा इसे? मेरा मतलब ये नहीं था, बीबी गुल! तो फिर क्या था? क्या था तुम्हारा मतलब? मेरा ये मतलब नहीं था एक तो पानी में गल-गल के, मिट्टी किडले की तरह हो गया है पिल-पिला अरे गीले आटे को तंदूर में डालो, तो उसे भी कुछ बख लगता है रोटी बनने में तेहीं लगता है? और तुम तो बस ये चाते हो, जट से ये आखे खोले, फट से खड़ा हो जाए तो वो विलाईती हकीम है ना? वो कर सकता है आसा जादू? मैं नहीं कर सकती, जली अब जो तुम्हारे हाथ में जादू है ना चाची गुल, वो भला कहां है किसी और के हाथ में? हाँ, बेओ को फैनत पाली चाची गुल, जो आ जाएगी तुम्हारी ललो चपो में, अश्राप सोड़ने रास्ता, नहीं नहीं नहीं, नहीं चाची गुल, नहीं चाची गुल, आरे ख़फा नहीं होते है, यह बूटी देना तो भूली रही, इस बूटी को गिसकर दूद में मिलाकर फिला देना, ए लर्की ले, बस आज की एकी रात भारी है, यह इंशाला निकल गई तो यह बच गया, दरूर बच गया, अगर बदन थंडा पढ़ने लगे, तो कड़वा तेल गरम करके, आपने बाबाजान से कह देना के अच्छी तरह तेलों पर मल दे, इससे खून में गर्मी बैदा होती है, जी जाची, बड़े आये, बीबी गुल को हिकमत ठिकाने वाले, हुदाफित बीबुल! हाँ, हुदाफित बीबूल! Allah'u अखर! कर दो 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 कर बाबाजान उसे होश आ गया बाबाजान अच्छा आईए ना जल्दी आईए बाबाजान इंसे पूछे ना अगर तहना नहीं आता सा तो पानी में क्यों कौद गयते बैठी कैसी है तबियत अरे ये तो फिर भी होश हो गया बैठी तुझा के बीबी गुल को ख़बर करते ज जी बाबाजान नूरी ओ नूरी तो यहां है चल चाची ने मरीज के रिए दूद मांगा है वो कह रहे हैं कि अब वो ख़ब्रे से बिलकुल बाहर है बेहोश है पर नप्स चीख है और सास भी बिलकुल ठीक है है ना खुशी की बात पर तेरा तो ढंगी ने राला है नूरी तुझे तो किसी बात की फिकर ही नहीं होती ना खुशी की ना खंगी पता है कल सुबा से सब लोग लगे हुए थे चाची ने तो ढेर सारी बूटियां चटाएं तौर कोई असर ही नहीं पर जिम मैंने उसकी अथेली पर मालेश की न तब कहीं जाकर से होश आये हाई नूर अब जी आप कब आए मैंने तो आपको देखा ही नहीं बस यही तो तकलीफ है चन्ना कि तुम कभी हमारी तरफ देखती ही नहीं या मेरे खुदा ऊपर वाले ने बड़ी फुरसत से बनाया है तुम्हें इसका क्या मतलब दो रोखा जी कभी बाहर मिलो ना मतलब ही समझा दूगा ठीक है बाबा जान से पूछ कर आ जाओंगी कहां मिलो पेड़ा खरक अरे बेची हिना ये दूद लाने में इतनी देर क्यों शाबास खां असलाम आलेकूम खान बाबा कैसे मिदाज हैं अल्ला का फदल है आज कैसे आने हुआ अब क्या खिदमत कर सकते हैं आपकी वो क्या है खां बाबा के हमारे कुछ आला असलाके का माइना करने के लिए आए हुए अगर एक चोड़ा मुड़ा जानवर मिल जाए तो उनकी शांदर दावत हो जाए जरूर जरूर मगर अफसरान माइना खेरियत तो है आप तो जानते हैं के परसूरात गजब का तूफान आया था ऐसी तूफानी रादों का फाइदा उठा कर हमारे परोसी उनके जासूस हमारे मुलकी सरवदों में घुसा देते हैं तो हमारे जासूस जाते होंगे, क्यों? जाते होंगे? परोसियों के दुख सुख में कामाना तेवारों पे उनके घर छीर से वईयां भेजना. ये रिवाज तो सुने थे, मकर ये जासूस भेजने का रिवाज क्यों कर? आप इन परोसियों को नहीं जानते खान बाबा? अरे जल्लाद होते हैं जल्लाद, अगर गफलत में कोई अपनी गर्दन जुगा ले तो छट से गर्दन काट देते हैं उसकी, लेकिन हमें भी इट का जवाब पथर से देना बहुत अच्छी तरह आता है, जब इनका कोई जासूस हमारे हाथ लगता है तो उसे मार-मार कर, उसकी अ पर यह तो है, कौन भी मार है, है एक बच्चा, अब इतने बड़े कुन्बे में दुख सुख तो लगा ही रहता है, मगर आप फिकर न करें, अश्रफ मियाँ, जबन के हाँ जाओ, और एक मकरा साथ की जीप में रखवा तो, जी अच्छा है सोचने की बात है, शेहबास खां, कि काघस के नक्षे पे इनसान की खींची हुई एक बेजान लकीर में, क्या वाकई इतनी तासीर है, कि धड़कते दिलों से, खुदा के पैदा किये हुए महबत के जजबे को मिटा दे, और शक और नफरत के जहर भर दे, अफसोस की बाब ये जजबात की नहीं खान बाबा सियासत की बाते हैं, आपकी समझ में नहीं आएंगी, ये आप फीक कह रहे हैं, इंसानियत की बातें करने वाले सियासत की बातें कैसे समझ पाएंगे, है न, मैं चलता हूँ, खुदा हाफिस, खुदा हाफिस, आप अब तक यही हैं हुद और घर में बेगम खाना पिना तयार करके बठी हैं आएं खाना तो खेर नास्ते में मैं खालूँगा शबास खान मैं यहां पर सिर्फ यह कहने के लिए रुका हुआ हूँ कि यह वर्दी हमें आवाम के खिदमत और हिफाज़त के लिए दी गई है जाहिर है हुदूर इसमें कहने के क्या जरूवत है जरूवत है शेबास खान और मेरे यह भी सुनने में आया है कि तुम बिलावजे मासूम और मजलूम लोगों पर जियातियां करते हो किसी दुश्मन ने आपके कान भरे हैं सर यह बात जूट है सरासर गलत है आप नवाबदीन से पुछ दिजिए सर मैं सिर्फ तुम्हें आगाह कर देना चाहता हूं सोच लो खुदा आफिस हुदूर साब तो बड़ा बेसुरा बोल के का है ऐसी की तैसी साले सुप्रेंडरिनेंट की इमानदारी का तमगा लगा कर खुद कौनसी तरकी हो गई साले की 15 साल से वहीं का वहीं बड़ा सर ला है नवाबदीन तुम यह तो पता चलाओ कि यह शिकायत की किसने है मैंने भी उसकी खाल खेंश कर गोश्ट बाजार में नहीं बिखवा दिया तो मेरा नाम शाबास खान नहीं बाबा जान बाबा जान देखे चाची इस इतने होश आ गया शुक्रे खुदा अब बिल्कुल क्या कहता मैंने अल्ला ने चाहा तो बच्छा बिल्कुल चीख हो जाएगा अहंद लिल्लाह ऐसी तुपानी उरादों का फाइदा उठाकर हमारे पडोसी उनके चासूस हमारे मुल्की सरदों में घुसा लेते हैं अरे यह क्या करें हो तुम्हे इतने गहरे जखम लगे हैं तुम्हारी तुर्टांग भी चूट गई है बेटे एक ही दिने थोड़ीने चलने परने लग जाओगे लेटरो बेटे ये बीबी गुल है बेटे इन्होंने तुम्हारा इलाज किया है जीते रो बेटे कैसी है तब ये तुमाज़ खान बाबा इससे कुछ अपने बारे में भी तो पूछो अधर हा बोलो बेटे कौन हो तुम्हारा किया नाम है तुम्हारा? तुम किस गाउं से आये हो नाम क्या है तुम्हारा नाम हाँ नाम जैसे ये खान बाबा है मैं अश्रफ हो वैसे तुम्हारा भी तो कोई नाम होगा पताते चुने डरू मत बैटे, तुम्हारे घरवाने को फिकर होगी, उन्हें भी तो कुछ खाबर करनी बड़ेगी, अगर तुम हमें कुछ नहीं बताऊगे, तो यह कैसे मुम्किन होगा? बैटे, तुम्हें कम से कम यह तो याद होगा, कि तुम दर्या में गिरे कैसे? मुझे, कुछ याद में, कुछ याद नहीं बंद करें यह ढूंग, यह जूट बोले है, खान ममा, इसे सब कुछ याद है, यह दर असल हमें कुछ बता रहनी चाहिए अश्रा, तुम भाइब यह दोंग कर रहा है, खान ममा, आज जाओ, लेके तुम भाजाओ तुम आप लाज़ की चाहल समझते क्यों नहीं, धोंग करता है मुझे कुछ याद नहीं आरा, कुछ याद नहीं आरा, कुछ याद नहीं आरा कहो भी भी गुल, क्या रहा है तुम्हारी खान भाइ, मुझे तो लगता है, बच्चा सच कह रहा है वो अपनी पिछली जिंदगी के बारे में, शायद सब कुछ भून चुका है यह कैसे मुम्किन है चाची जैसे किसी गहरे सदमे की वज़े से, एक इंसान अपना दिमागी तवाजन खो बैठता है, पागल हो जाता है भै होता है यह नहीं, वैसे ही सरपर गबरदस चोट लगने की वज़े से कभी-कभी इंसान अपनी याद दाश खो बैठता है लेकिन ये भी तो हो सकता है कि वो याददाश्ट होने का बहाना कर रहा हो हाँ हाँ हो सकता है भाई क्यों ने हो सकता मगर तुमने भी तो देखा जाना अश्रफ ये किस हाल में मिला था हमें उसके जिसन पर लगे जखन पर जूटे नहीं थे और नहीं उसका मरा हुआ सा वो हाल बीबी गुल बिलकुल ठीक कह रही है अश्रफ ये अल्ला की मर्दी थी कि उसे हम तक पहुंचाया हमें वसीला बनाया उसे एक नहीं जिंदगी देने का क्या अब हम इस जिम्मेदारी से दामन जटकने हैं इस मौमने में जजबाती होना ठीक नहीं है खानबाबा मैं तो समझता हूँ कि इस लड़के को पुलिस के हवाले कर देना ही मुनासिब होगा आपको दारागा साब की बात याद है ना कौन जाने कल को ये भी कोई जासूस दिख ले खान बाबा कहीं ऐसा नहों कि ये लड़का भी हमारी जिंदकी को जहन्नम बना दे क्योंकि अगर ये जासूस है तो इसे पना देकर हम सब के सब खानून की नतर में गुनेगार ठेरेंगे और अगर वो जासूस नहीं तो जूही हम उसे पुलीस के हवाले करेंगे वो लोग उस पे पता नहीं क्या-क्या जुन्द आएंगे और मार मार के उसे मजबूर करेंगे के वो कुछ बोले और वो खरीब बोलेगा क्या उससे तो कुछ याद ही नहीं तब हम उस अल्ला की निगाह में गुनेहदार होंगे जिसका कानून इनसान के बनाए हुए हर कानून से कहीं उचा है यह चाहते हो तुम अश्रफ खान बाबा मैं क्या ठीक है खान बाबा जैसी आपकी मजब्दे बोलिए क्या करना है अच्छा तो यह करो कि तुम रजाक और जमन यहां दर्या किनारी जो चार-छे गाउं हैं वहां जाके दर्यास करो हो सकता है कि वह वहीं कहीं से हो नंबर तो वही है जो आपने लिखवाया था राजिन मियां पर चंदर का क्या हुआ कुछ कह नहीं सकता एक लोई की बनी गाड़ी का यह हाल हुआ तो एक हमजोर इंसान की हसियत क्या है नहीं ऐसा मत कहीं अंकल मेरे चंदर को कुछ नहीं हो सकता आप उसे धून निका लिए प्लीज आप लोग उसे धून निका लिए मैं तुम्हारा मतलब समझता हूँ बेटी पर ऐसे जबरदस तुफान में चंदर कहां बया निकला होगा कुछ कह नहीं सकते नहीं नहीं मामी अच्छी से मूद होया के नहीं दिखाओ शाबाश चलो जल्दी से दूद पीलो लो करम है इतना सारा हूँ चाचीगुल का हुकम है हाई हफते बार से बिस्तर में पढ़े हो दूद नहीं पियोगे तो कम्सूरी किसे दूर होगी मैंने तो नूरी को भी कह दिया है कि रोस यादा दूद दिया करे नूरी चाचीगुल की बेटी में नहीं बखरी है हमारी मगर कुई ऐसी वैसी नहीं लाखों में एक है बिलकुल चांद सा चेहरा है उसका चांद चाची पिचारी दुनिया में बिलकुल अकीर उनके शहरत बेटे का इंतकाल हो गया एक हाच़वे में कुछ साल पहले चाची है तो कुमहारन मिटी की घड़े बरतन बनाती लेकिन रब ने कमाल की शिफा दिया उनके हाथ में जवाब भी नहीं उनका तो आसे पासे सब काववाले उन्ही के पास आते हैं हाँ मगर ये और बात है के मेरे ही तिल मलने से तुम्हें होश आया चांद चांद किसी का नाम तो नहीं शायद तुम्हारा नाम तो नहीं मेरा नाम हाँ अपने नाम से और जाना मना क्या हो सकता है मेरा नाम हो ना हो मुझे तो येकिन है कि चांद तुम्हारा ही नाम होगा तुम इतने प्यारे जो हो मैं अभी जाके सबको खवर कर देती हूँ कि तो मैं अपना नाम याद आगया है, här потребira बाबाजान उसे पना नाम याद आगया, बाबाजान चान नाम है उसका जान चान ऋ लाल countryside उसे अपना नाम याद आगया, चान नाम है उसका जान पेशो अक्परी, अज्वाच चान नाम है उसका, उसे याद आगे अपना नाम यह सुबह सुबह कहां कयामत ढाने जा रही हो, चन्ना? हाई दरोगा जी, कैसे आना हुआ? कल जो मुर्खिया लेके थे, वो खतम हो गई क्या? बड़ी ना समझो मैं यहाँ मुर्गिया लेने थोड़ी आता हूँ, वो तो सिर्फ एक बहाना है हाई ओ रभा, बहाने से मुर्खिया ले जाते हो दरोगा जी नहीं चन्ना, बहाने से तुम ही को डूनता फिरता हूँ क्यों दरोगा जी, मैंने तो कोई जुर्म नहीं किया हाई चन्ना, तुमने तो वो जुर्म किया है कि किसी ने ना किया हो हमारे दिल से पूछो, खतल कर दिया तुमने हमें एक तो द्रोगा जी, आप बाते बड़ी केड़ी मेरी करते हो, सीधी बात कभी नहीं कर सकते मैं चलती हूँ, बीमार पिचारा घर में अकेला होगा ये बीमार कहां से पालिया तुमने, कहां ये फूल या से नाजुक हाथ और कहां तीमार दरी का काम, आखरी ये मरीज है कौन, कोई खास अपना है क्या जी, हाँ, हाँ, बिल्कुल अपना है, वो अपनी हसीना वो है ना, वही जिन में पिछले साल पहाड़ी पे डेरा डाला था, यहाद है ना आपको, उन्ही का तो बीटा है, चांद, बारिश में पेड़ पिचला था लखड़िया काटने, आफिस ना तो सीधा दर्या में जा जाएगा, क्या मतलब, मतलब यह चन्ना, कि दिन राद अपना ये खूप्तुर चेरा तुम उसके सामने रखोगी, तो क्या वो खाक्तीक होगा, अगर वो तुमारे हुसन का शिकार हो गया, तो अपनी जान से भी जाएगा, हाई और अपा, कुछ हमारी बात समझ में आई च चन्ना, बिल्कुल आ गई द्रोगा जी, अब चलती हूँ, उसकी दवा का वक्त हो गया, अरे रोग जाओ चन्ना, मेरी बात तो सुनती जाओ, फिर कभी में रोगा जी, चली गई, कभी अपने इस मरीज का भी तो इलाज कर दे, खैर, फिर कभी सही, खैर, फैर, यह तुम बीच्दमागे में खड़े-खड़े क्या करे हूँ, अभी गिर्जात है तो, और यह, यह क्या है, चाची ने तुम्हें बखायर लाठी की चल्दी को कहा, कहा था कि नहीं, तो फिर फैको इसे, अगर तुम हिम्मत नहीं करोगे तो जल्दी ठीके से ह आयो, आयो, रपा, क्या हुआ, तुमने मुझे ढग लिया, मुझे सब पता चल गया कि तुम चल्दी ठीक क्यों नहीं हो रहा हूँ, क्यों, भाई, अब ये खुब्सूरा चेहरा लिए, मैं दिल रहा तुमारे सामने खुंगती रहाँगे, तो तुम क्या ठीक हो जाँगे मैं समझ में नहीं है, क्या करिए तुम, ना बबा ना, कहीं तुम मेरे हुसन का शिकार हो गए तो, तबा तबा, फिर मैं अल्ला को क्या में दिखाऊंगी, देखो, तुम बिलकुल मेरे हुसन का शिकार मत होना, समझे, मैं तुम बिलकुल मेरे हुसन का शिकार मत होना, समझ यह कोई हसने की बात है मैं नहीं बोलती तुम सबसे लेके बेटी तुझे पॉआ किया अपने से लंबा गुंबर ओड़नी की सूजी कैसे तुझे यह सब उस मोया दरोगा की वज़े से हुआ कौन वो मकार शैवास खान और नहीं तो कौन लगा था तेरी मेडी बाती करने बीमार के बारे में सवाल पूछने कैसे सवाल बेटी यहीं कि बीमार कौन है कोई खास अपना है क्या फिर तुमने क्या कह अपनी अपनी हसीना बुआ का लड़का है लगड़िया कारते कारते द़रिया में जा गिळा और बस ये तुमने क्या किया अरे जूट बोलने की क्या जरूवरत अब इसे एक छूट को निभाने करें न जाने और कितने जूट बोलने पड़ेंगे अरे जाने भी दो अश्रफ, बच्ची है गलती हो गई वो जूट जो किसी की भलाई के लिए बोला जाए उसे अल्ला भी माफ कर देता लेकिन शहवास खान जैसे लोग नहीं करते खान बाबा अरे इसका क्या है यह तो कल को ठीक हो के चलता बनेगा रह जाएंगे हम सजा फोकत्ते के लिए अरे अश्रफ, रुको, कहां जा रहा हो मुझे, मुझे माफ कर देना, मेरी वज़े से तुम्हें डांट पड़ी कोई बात नहीं अश्रफ की बातों का बुरा मत मनना भाई वो जबान का तेज जरूर है, लेकिन दिल का बुरा नहीं असलाम आलेकुम बीजगुल वालेकुम इसलाम, खान भाई, आईए आईए देखो तो, कौन आया तुम से मिलने वालेकुम इसलाम, अरे चान, माशाला, माशाला, आओ, बैचो, बैचो चाची, आज पहली बार घर से बार कदम रखा तो, कहने लगे कि मैं सबसे पहले चाची की घर जाओंगा अरे चाची, वहां से, यहां तब बगेर किसी सहारी के, खुद अपने पैरों पर चल कर आए अच्छा, शाबाज, खुदा तुमें तंदुर सी दे बेटे, उम्र दराद हो चाची, चाची आपने मुझे एक नई जिन्दगी दिया है मेरे दिल में हमेशा आपकी जगह उस मा के करीब रहेगी, जिसने मुझे पैदा किया मेरी ये जिन्दगी आपके प्यार की, आपकी खिदमत की कर्सतार रहेगी चल पगले, खुदा की शान में गुस्ताखी नहीं करते, जिन्दगी का लेने देने वाला तो वो अल्ला है हम तो बस वो जरिया हैं, जिसे वो अपनी मरदी चलाता है अच्छा सुन, चाची कुल की हाथ की दवयां तो तुमने बहुत खाई, आज खीर खाकर देख ले, अभी लाई वाँ भई वाँ, आज का दिन तो वाकई मबारक है बाते बनाना तो कोई तुम से सीखे, लो बेटे कीना बेटी लो बीबी गुल, हिलाज तो तुम इसका कर चुकी है और आज इतनी बड़ीया खीर भी खिला दी, अब सिर्फ एक एहसान और कर दो बच्चे पर एहसान? वो क्या? दरसर यह बच्चा बड़ा गयरतमंद है कहने का अब मैं ठीक हो गया हूँ, काम करूँगा अच्छा? और तुम तो जानती हो कि जब तक यह बिल्कु ठीक नहीं हो जाता इसे गाउं से बाहर भीजना मुनासिब नहीं है इसलिए अपने ही यहां किसी काम पे लगा दो अच्छा होगा, मजदूरी जो ठीक समझो, दे देना हाँ, क्यों नहीं खान भाई, मैं ऐसे घड़े बनाना तो यूँ सिखा दूँगी कि कुछे दुनों में अच्छे खास से पैसे कमाने लग जाएगा बेटे, तुम आज ही से आ जाना ठीक है जाजी, एक और कटोरी खीर मिल सकती है क्यों नहीं, क्यों नहीं हाई, दिन रातों में उनकी खिद्मत करती रही, मकर मेरी तो कोई कदर ही नहीं करता अब मगाएगा, भूग से तड़ाप रहोंगे तो लो मगर मैं भी आज खाना नहीं बनाऊंगे पहले जरा चांच साब की सुनो, वो ठीक क्या हो गए, कि सबसे पहले चाची की घर पहुंच गए कहने लगे, चाची, मेरी जिंदगी, हमेशा आप की त्यार, आपकी खिद्मत की करता रही और हिना की खिद्मत का क्या, कुछ भी नहीं हाई, नूरी, तुने भी तो इतना दूद दिया था उसके रिए, पर जूटे मुआ कर दी, उसे तेरा शुक्रियादा किया? नहीं न, अरे सुबा शाम, एक से बढ़कर एक खाने के लाए और आज चाची ने खीर की दो कोटोरिया क्या खिला दी, कि वो कहने लगा चाची तो इतनी अच्छी खीर बनाती कि उनका हाथ चुमने को दिल करता कभी हिना का हाथ चुमने को दिल किया? नहीं, लेकिन नूरी? गुमने को है स कि वो की वुमने को खी ओब के गलाई की वोच्वमन सो कि वोल आव Tay से फोल ≈ आओ हिनारानी इस बड़ यहां कैसे पानी लेने आई हूं और क्या बगेर मत्की की हाई यह बेख्याली यह उड़ा उड़ा सा चेहरे का रंग तेरी तव्यत ठीक है ना नारदानी इस अरी रेशम मुझे तो लगता है कि अपने उस मारीज का इलाज करते करते हमारी हिनारानी खुद बीमार हो गई है क्यों बीमार हो गई तू? मुझे क्या हुआ? यह मर्ज वो नहीं जो दिखाई दे, यह तो सीधे दिल परवार करता है दिल पे? हाँ, फिर मीठा मीठा दर जगाता है, कुछ-कुछ गुधाती सपने लिखाता है और फिर ऐसा भी एक दिन आता है, कि इंसान खुद से परेहो कर, किसी और का बनके रह जाता है भायो रपा, यह किसा मर्ज है? इसी मर्ज को प्यार कहते है हिनरनी आहा, प्यार भी कोई मर्ज है भला? अब है या नहीं, यह तो वही अच्छी तरह समझा सकता है, जिसने तुम्हे यह मर्ज दिया है कौन? अरे, वही मेरी अनारदानी है, जो घर में महिमान बनकर आया था और तेरे दिल का मालिक बन बैठा है अरे, खान बाबा कहीं दिखाईनी देरे कहीं भाहर गए हैं क्या? वो आज पजार का दिन है ना, सब वहां गए है बैठो, मैं भी तुम्हारे लिए दूद लाते हूं अरे, यह चाय बनी है रोज दूद पी-पी के ची उपकिया है, आज एक प्याली चाय मिल सकती है हाँ, क्यों नहीं, बैठो, मैं भी लाते हूं तुम्हारे लिए भी है ना? हाँ, हाँ, बिल्कुल है, अभी लाई यह लोग इतने दिरों के बाद चाय पीने का मज़ा ही कुछ और है, क्यों? हाँ, हाँ, बिल्कुल चांद, तुम्हें बता है, प्यार क्या होता है? प्यार? प्यार तो खुदा का बना हुआ वो हसीन जज़बा है, जो हर इंसान के दिल में होता है वो नहीं, मैं तो वो खास्वाने प्यार की बात कर रहे हूं, वो जो सीधे दिल पे वार करता है वार करता है? हाँ हाँ, तेर मीठा मीठा दर्जग आता है और फिर न जाने क्या उट पटाम हो जाता है कि एक इंसान दूसरे का हुके रह जाता है अच्छा अच्छा वो, वो प्यार तो तब होता है जब कोई गयर बिलकुल अपना सा लगने लगता है फिर इतना अच्छा लगने लगता है इतना अच्छा लगने लगता है कि जी चाहता है अपना सब कुछ उस पर कुर्बान करतो वो कैसे? वो ऐसे कि अब अच्छा समझो तुम्हारे पास एक ही प्याली चाह है जैसे पीने को तुम्हारा बना जी चा रहा है लेकिन जैसे उस गैर ने तुमसे वो चाय मांगी तुमने जट से उसे दे दी और खुद चाय पिये बगएर ही, खुश हो गए हाई हो रबबा क्या हुआ नहीं, कुछ नहीं यह तो हाई हाई तै भी तैरी तेरे प्यार में दीवाना टे लग्या है वे दर्दी तेरे प्यार में दीवाना कर दिया मुझे दिवाना कर दिया, नहीं भी लागे ना जिया हो बेदर दी तेरे प्यार में दिवाना कर दिया, बेदर दी तेरे प्यार में अपनी खबर है ना दिल का पता, कुछ मुझे याद नहीं तेरे सिवा देखो जिए तो ही नजर आए दिल रुबा, दुनिया के हर तयाल से बेदा ना कर दिया मुझे दिवाना कर दिया, कहीं भी लागे ना जिया मुझे दिवाना कर दिया, कहीं भी लागे ना जिया बेदर दी तेरे प्यार में दिवाना कर दिया, बेदर दी तेरे प्यार में सुट्र भार भार जखर Dumas मुझे रखती हूं पहीं, बड़े है ठदम नहीं खुशी खडप नहीं तेरा है करम मुझको मेरी ही राहते अंजाना कर दिया मुझको मेरी ही राहते अंजाना कर दिया मुझे दिवाना कर दिया, कहीं भी लागे ना दिया मुझे दिवाना लगत दिया, नहीं भेल ना जे ना जिया, वो बेदर दिल तेरे प्यार ने दिवाना कर दिया, वेदर दिल तेरे प्यार ने ये लोग तो कुछ तमस्ते नहीं, अब आप ही इनने समझाईए पेचीदा मसला है, इक्रामिया, सोचना पड़ेगा असला वाले कुछ पता चला? नहीं खान बाबा, सरद के पाँ इतने भी गाह बचे थे उनमें भी पूछ लिया वहाँ भी कोई लापता नहीं है, चांद नाम की जितने भी लड़के खान बाबा, सब अपने अपने घरों में मौझूद है अब क्या करेंगे खान बाबा, पता नहीं बेटे, हम जो कर सकते थे वो हम ने किया, अब आगे जो अल्ला को मन्जूर जल्बाद ही ना करो चांद, हलके आख से बेटे, ज्यादा दबाओगे तो मिट्टी खराब हो जाएगी ना, अच्छा, अरी ओरी नजमा, पिछले आदे घंटे से मट्के छांट रही हो, क्या यह भी पसंद नहीं, अपको गुल पैसे दे के मट्का खरीदना है, तो पुर और इसना ठेड़ा, यह चांद के हाथों का पहला मट्का है, तुम कोई दूसरा ले लो न, दूसरा तो लेंगे ही, इससे तो पैसा दे कर कोई दिवाना ही खरीदेगा, चलो बेटे, तुम अपना काम करो, असलालेकुम चाची, वालेकुम सलाम बेटी, कैसे आना हुआ, मेरा मट्का फूट गया, दूसरा लेने आई हूँ, अच्छाच, जा अपनी पसंद का ले ले, शाबाज, चाची, यह वाला कितने का है, यह वाला तो मुफ्ट का है बेटी, ले जा, हाई अपपगुल, पहले बताती तो मैं ही ले जाती, अब इतना भी वेकार नहीं है, हाई यह तो मैं तुम्हें लाक रुपर में भी नहीं दूँगी, समझे, खुदा हाफिस चाची, खुदा हाफिस बेटी, कोई रहा हाफिस चाचीी, क्या हुआ बेटी कुछ नहीं बाबाजान मटका फूट गया मगर कैसे अब कैसे क्या मिटी का बरतन है गेरा तो फूट गया चलो कोई बात नहीं अब चाची के यहां से दूसरा लाना पड़ेगा हाँ मैं उसे कह दूँगा वह भेज देगी नहीं नहीं मैं खुछ जाओंगी अब पैसे देखे लेना है तो चांता तो होगा ना यह भी ठीक है तो किया बात है हीना बेटी आज फिर मटका फुड़ गया क्या हाई चाची आपको किस परा पता चल गया बस पता चल गया जा अपनी पतन का चांत ले अच्छा चाची कुछ है अच्छा चेची मैं चल्टी निव हाँ हां पुदावाफी असलाव अलेकुम खान भाई वालेकुम असलाव बीबी गुल को कैसे आना हुआ सोचा चलकर आपको बता दू कि हिना मेरे यांसे पिछले दिनों में ना जाने कितने मटके ले जा चुकी है तो पैसे लेने आई हो क्या तौबा करो मैं तो यह कहने आई हूँ कि यह मटके फूटने और खरीदने का सिलसला यूहीं चलता रहेगा अगर आपने कुछ ना किया तो अरे आजाने जो ही ना को अभी पूछे लेते हैं क्या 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 पूछेंगे आप कि बेची तुम उझसे पूछे बगएर ही जवान क्यों हो गई क्या मतलब है ना मज़े की बात खान भाई कि बचे जवान होते हैं तो दुनिया को पहले ख़बर हो जाती है और घरवालों को बाद में अस्सलाम आलेकुम खान बाबा बालेकुम अस्सलाम शेहबास खान आयाए बैठें आज सुभा सुभा इतनी सजदज के कहा की तयारिया है बस आपी से मिलने आया था खान बाबा कुछ इना के बारे में बात करनी है इना के बारे में? क्या क्या है उसने? नहीं खान बाबा ऐसी कोई बात नहीं है आपकी बेटी तो हीरा है हीरा एक बहुत ही नायाब और मुबारक हीरा मुबारक या ना मुबारक तो हीरा अंगूटी में जरने से होता है दारोगा सहाब अलबता उसे निगलने की हिमाकत की तो अत्री आकार्ट लेने के सिवा कुछ हासल नहीं होता निगलना होता तो खान बाबा से इजाज़त मांगने नहीं आता खान बाबा मैं हिना से शादी करना चाहता हूँ तो क्या आप तक खुआरे पैटे थे दरोगा सहाब बिल्कुल नहीं अब तक दो शादियां कर चुका हूँ आपकी दूआ से पहली बीवी अल्ला को प्यारी हो गई और दूसरी मुझे प्यारी नहीं खेर वैसे भी हम में चार शादियां जायद हैं लेकिन आप कहें तो खान बाबा मैं अपनी इस बीवी को तलाक देता हूँ तलाक क्यों क्या वो बीमार है या उसे अलाद नहीं होती अल्ला ना करे हमारे तो माशाला साथ बच्चे हैं तो फिर बच्चलन होगी क्या बात करती हो गुलबानों बात सिर्फ यह है कि मैं अपनी बीवी से प्यार नहीं करता प्यार करता हूँ तो सिर्फ हिना से और अगर कल इना से भी जी बर गया तो उसे भी कहीं फेक कर चौथी शादी करेंगे आप पर खान बाबा मैं नहीं शेहबास खान शरीयत इसलाम की ये मुध्दस रिवायते ये कानून इसलिए नहीं बनाए गए कि मर्द उनका ना जाएस फाइदा उठाकर औरतों की जिन्दकी के साथ खिलबार करें नहीं ये कानून तो औरत को प्यार इज्जत और पनाह देने के लिए बनाए गए हैं लिल्ला इनको यू बतनाम न करें मैं तो इतना जानता हूँ खान बाबा के मैं यहां नेक नियस से आया था आप फैसला करने में कोई जल्दबादी मत कीजे सोच लीजे आपकी हिना को बड़े आश वाराम से रखूंगा जेवर और कपलों से लाद दूंगा उसे और फिर मुझ जैसा अदमी आपके आड़े तुम ठीक कहती थी बीबी गुल बच्चे जवान हो जाते हैं तो दुनिया को पहले ख़बर हो जाती है और घरवानों को सब के बाद मैं तो बस यही कहूंगी इससे पहले के मुआ जारोगा कोई नहीं मुसीवत खड़ी कर दे आप हिना की शादी कर दीजे कर तो दूने ब मगर बीबी उसके तो ना घर का पता है ना उसके घरवानों का और उस बिचारे को तो कुछ याद भी नहीं यानि कि अब वो यहीं रहेगा ना हमारे पास मैं जो कुछ भी कह रहे हूं बहुत सोच समझ कर कह रहे हूं हिना की शादी चांद से हो गई तो उन्हें सिर्फ बेटिया की नजर के सामने रहेगी बलके आपको एक बेटा भी मिल जाएगा फिर हमारी हिना इस नामरा दारोगी के बद नजर से भी बच जाएगी और किसी क प्रोमा चांदमी भाई मुझ मीठा कर लो एक खुशखबरी है खुशखबरी पापा चंदर का पता लग गया ना मेरा चंदर आ गया ओ मैं चंदर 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 ओ मैं पापा स्वीट पापा मामी मैंने क्या कहता वो देर से आता लेकिन आता जुरूर है मैं किसने खोश हो लो मुपी ढग लो पापा मैं तो आपको भूली की आप भी मिठाई लीजिए ला पापा चंदर आ गया पापा चंदर आ गया पिथे बात वह नहीं है क्या तो भेर मिठाई क्यों लाई है गर में? मेंके आज सुधा के पास हुने की ख़बर मिली है हाँ हाँ, खुश्या मनाई है आप लोग, जशन मनाई है आप लोग चान्नी मरती है मर्द दीजी उसे चान्नी? मैं पूचियोङ, आप लोग, पता क्यों नहीं लगाते मेरे चंदर का, क्यों यह ऐ गहाते घुनकर लाते उसे मेरे लिए धुन चुके है बैटी, धुन चुके है मगर वो मिलेगा कैसी जो इस दुनिया में है ही नहीं क्या मतलब ममी? क्या मतलब ममी, है ही नहीं से आपको क्या मतलब है चंदर, चंदर क्या भूट बनी था जो हवा में गायब हो गया चंदर, समझने की कोशिश करो क्या समझो बपा, आप ही बताए उरसे के जमीन निकल गई, आस्मान खा गया आप बताते क्यों नहीं, आप चुप क्यों है चंदर को चूँक कर लाएं मैं उर्भागल चंदर चाहिए मुझे मेरा चंदर चाहिए मारिये मुझे, चंदर मार दीजिए जाहे तो गला खोटकर फेक आईये मुझे कई लेकिन मेरे चंदर के बारे में कोई UTCG बात है, मत किजिए मत किजिए मेरे चंदर के बारे में कोई UTCG बात, मत किजिए मत किजिए मैं कहता हूँ, बत कमा ये पकवास मत किजिए बहुत हुचुका ये पागल पड़ जड़ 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 सब्लिए कर रैंडानी surplus तूह से ऩूद्लिए चाल और mitä पantry पू sulph surroundings सी! यह यह! यह यह! अरे कुई है, बचाओ, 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 मैं, मेरे बचाओ, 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 मेरे इर्वान, इर्वान, चलोचा पेसाई! रखरवान, तुसैन, घर्वान, तुम्हार बारी क्यों सुख़ा जीन थेक्ए आरोगाओ, आरोगाओ, जञाए जो दो, हुझ एस खूरागाओ, यह थून्ह तुम्हाराओ तुम्हारे है, क्योंड़ी बsite और खुदा का शुक्रिया दा कर के वक्त रहते चान भाई ने अपनी जान पर खेलकर इसे बचा लिया वाकई भावी क्या खूब निचाना लगाया चान भाई ने चान भाई हम ता उमर तुम्हारे एसान मंद रहेंगे अब तुम लोग मुझे शर्मिंदा कर रहे हो वैसे मैं तुम्हारे एसानों की बोच्ट दले दबा हुआ हूँ और नहीं बेटे आज तुमने अपने सर से इस कुन्बे का सारा कर्द उदार दिया तो तुम हो चान जो इस रात नदी में जा गिरेते जीप चला लेते हो बंदुख भी चला लेते हो पूँच سकता हूँ यह सब कहां से सीगा है जीप तो हमारे हां के बहुत से लोग चला लेते हैं और बंदुख भी आप में उनसे तो कभी दर्याफ्ट किया नहीं तो आज ये चांद से सवाल क्यों? हर अजनबी से सवाल करना तो हम पुलिस वालों का काम होता है खान बाबा लेकिन अजनबी यहां कोई भी नहीं चांद ना सिर्फ मेरी बेहन हसीना का बेटा है वो हिना का होने वाला शोहर भी है परसों रात मेंदी के रसा मतक की जाएगी और जुमेरात के मुबारक रोज निकाह फुरसत हो तो आप भी तशीव लाईएगा आपको भी दावत है बहुत बहुत शुक्रिया खान बाबा खुदा हाफिस यह आपने क्या क्या दिया खान बाबा हिना की शादी चान के साथ अगर शहबास खान का शक दूर करने के लिए आपने जूट बोला है यह जूट नहीं है अश्रफ मैंने बहुत सोच समझ कर यह एहम फैसला किया है हिना की शादी चान से ही होगी नहीं, खानबाबा, खानबाब यह ठीक नहीं है, आप अपनी बेटी को कैसे इनसान का हम रहा कैसे बना सकते हैं, जिसे खुद ना अपने रास्ते का पता है, ना मन्सिल का, ज़रा सूचिये, खानबाबा, मेरा ना तो कोई ठीका ना है, ना तो कोई खांदान है, और ना ही को आप क्या है? क्या हिना तुम्हें पसंद नहीं? ने खान बाबा, ऐसी कोई बात नहीं है. हिना तो प्यार की वो मुबारक कली है, जिसकी महख से इनसान की जिंदगी सबर जाए. लेकिन मैं उसके काबिल नहीं हो, काबिल नहीं हूँ. तुम किस काबल हो बेटे, ये हिना की दिल से पूछा। अरे लड़ीकों देखो, दुले भाई का चोड़ा आ गया. अरे ये जूते दुला भाई के पैरों के लिए नहीं. ये तो हमारी हिनारानी के सर पे पढ़ने के लिए है. जूते पढ़ेंगे तेरे सर पे और वो भी फटे पुराने. हाई, ये क्या है, रूमी टोपी? अरे इसमें तो हमारे दूले राजा चपुस लगेंगे, चपुस. चपुस नहीं, मखंचू लगेंगे, मखंचू. वो भी परले दरजे के. जा जा, मखंचू लगेगा तेरा होने वाला. वो तो शेहजादा लगेंगे, जिसे देखकर सब राश करेंगे के असा रूमी टोपी वाले नाल जाना है. हाई, सुना तुम लोगोंने, अरे हमारे अनादान्ये ने रूमी टोपी वाले दे नाल जाना है. भाँ में लगेसा लगेगा झाले राश करेंगेसे लोगेंगे. जा जामारे भी वाले वाले नाले याले वाले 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 तेरा क्ता सुना है. करन उन्हार कि दूआ जुआ झालनें जो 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 जा आणए करन दो नायक कि दो जो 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 कि दो झालना झालना अस्तारूमी तुपी वाले नाल जाना ये तुपी वाले नाल जाना अस्तारूमी तुपी वाले नाल जाना ये तुपी वाले नाल जाना जो दुले के सिर्पे सहरा चिर्पे तेहरा मर जाना मर जाना असाते हूं तक बे तक मर जाना नाल जाना नाल जाना अस्तारूमी तुपी वाले नाल जाना मर जाना तुपी वाले नाट झाले के समी वाले विए पर जाना आजे तुपी वाले जाना भाले आजे तुपी वाले इश्क पे होगी महर खुदा की रभ ने सुन ले अर्ज हिना की रभ ने सुन ले अर्ज हिना की शुक राना शुक राना वर अपा तिरा लक लक शुक राना नाल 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 असार में उपी बाले नाल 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 बाल नाल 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 की में पीछे, पीछे, चुकराना, चुकराना, तिरे लिए सारा जगे चुकराना की में पीछे, चुकराना, तिरे लिए सारा जगे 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 चुकरान लाण लाण हा। लाशे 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 खाके बोलो, नाच के बोलो, झूंके बोलो, वश्मले तुले भाई की पेशानी, झूंके बोलो, वश्मले ओरे वश्मले, ओरे वश्मले ओ वश्मले, ओ वश्मले, ओ वश्मले वई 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 वश्मले वश्मले, वश्मले, वश्मले तुले के घर से इतर जो आया उसले तारा जहां महकाया इतर तन में मलके, आई दुल हल निकल के इतर तन में महकाया का के बोलोनाज के बोलो जूमके बोलो वश्मलय दुले बारी की बेशादी चूम कराद में अंत आपज शेम संस्क्राइब करें गालों करें और घुका इसे त्रों में सरा फोने समय करें चुम के दोलो बच्वन ले चांद! सबस्सक्तुम चांद! चांद?! चांद बेती क्या हुआ बीटा? क्या हुआ बेटे, कुछ बोलो भी। आप, आप लोग, मेरा तो अक्षिन्ट हुआ था, मेरी मंगनी होने वाली थी नहीं बेटे, मंगनी नहीं, आज मेहंदी के रसम है, और जो मिरात की मुबारक रोज तुम्हारी शादी है हिना के साथ हिना? कौन नहीं? नहीं, मेरी शादी किसी हिना से नहीं, चांद से होने वाली है चांद से? ये तुम कैसी बहकी-बहकी बाते कर रहे हो बेटे, चांद तो तुम्हारा अपना नाम है मेरा नहीं, मेरी होने वाली मंगेतर का नाम है, चांदनी, मैं उसे प्यार से चांद पुकारता हूँ क्या? हुँ खुदा खेर करें खान भाई, मुझे लगता है इसकी याददाश्ट वापस आ गई है याददाश्ट? हाँ बीटी, बोलो, बताओ, तुम्हारा नाम क्या है? जी चंदर, चंदर परकाश, चंदर परकाश? ज्या? क्यों? देखे देखे, मुझे कुछ समझ में नहीं हा रहा है ये मैं… मैं, गाड़ी में, मेरा … देखी, मुझे पता नहीं मैं यहाँ कैसे पहुआँचा। लेकिन वहां कुछ लोग मेरा इंतजार कर रहे हैं, मुझे जल से जल सिरी नगर पहुंचना है सिरी नगर? जिया, वहीं तो रहती है मेरी चांद या, खुद आया देखे, देखे, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो तू हिंदुस्तानी है तो क्या हुआ? हम सब यहां हिंदुस्तानी ही है? नहीं, हम पाकिस्तानी है और तू भी इस वक पाकिस्तान में है पाकिस्तान में? ये कैसर कृता है? बन uważ高! मकर-धो के पास वरे भी पता, क्या मिला तुझे हमारी फोली फाली हीना की जिंदध exp काहिल कर? क्यों फसाये तुने उसे अप्ती जूटी मुहपत के जाल में? क्यों? यहाँ? आप क्या कहरें? गलस है ये? छूट है यह जूट है यह सारे गाव में सार्दों सजावट चूट है ये खान बाबा का जुका हुआ सर गलत है क्यों वह पर्दे में बैठी ही ना उसके हाथों की महनी छूट है गलत है नाई अगर यहां कोई गलत है तो वो तू है तू और तेरी ये मर्मूस जिंदगी तेरा ये वजूद जिसे मैं आज खत्प कर दूँगा आज ये जासूस है खान बाबा क्या आज ये असलिए जायर होई कि ये एक हिंदुस्तान है कल ये भी जाहिर हो जाएगा कि ये एक जासूस है खान बाबा जासूस? हरकेज ने मैं कोई जासूस नहीं हूँ मैं खुद पुलिस में जाकर अपनी सारी एस्टेश बताने को तयार हूँ अभी इसी वक्त तांगे तोड़के रख दूगा तेरी अगर गाओं के भार कदम भी अख़ा था आप अप भी इसकी चलाकी को नहीं समझते खान बाबा इसने हम सब को अपने फरेव के जाल में उल्चा लिया है यह अच्छी तरह से जानता है कि पुलिस आफ इससे नहीं हम से सवाल पूछेगी शेबास खान ही ना से पूछेगा आपसे पूछेगा खान बबा कि आपके सब के सामने एक पुलिस आफसर जूट क्यों कहा कि यह आप की सगी बैन हसीना का बेड़ा है हम सबसे बुचेगा कि हमने उसे अपनी परह में क्यों छुपाय रख़ा महीनों तक और महीनों तक क्या सो सकता जैसे के तो कुछ जानता यूं हा देखिए मैं इतना की कि मैं मैं चंदर प्रकाश हूं मैं बारा मुला कर रहने वाला हूं मैं चांदी नाम की एक लड़की से प्यार करता हूं जिसके साथ मेरी मंगनी होने वाली थी के लंदर में। तुम्हें होश आते आते बहुत देर होगी बहुत देर होगी खान बबाबा मैं तो अब भी कहता हूं कि अश्राफ ये वक्त गुस्से में आके होश्ट गमाने का नहीं है बहुत सोच समझ के हमें इस नाजुक मसले का हाल निकालना पड़ेगा और इसके लिए वक्त चाहिए बीबी गुल तुम इसे घर ले जाओ और तुम लोग भी अपने अपने घरों को वापस लोट जाओ इस बात का फैसला हम कल करेंगे बीजिना झाल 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 मादधा उन्सु उन्सु नादाने क्यो एर नुरी मैंने ऐसा खाब क्यों देखा आखिर आखिर चांद की जगा तो आस्मान पर है और हेना की जड़े जमीन में हमारा मिलना तो नामुम्किन था नूरी फिर मैंने ऐसा खाब क्यों देखा क्यों देखा मैंने नूरी क्यों देखा यांसु यही बेह के थम जाए तो अच्छा है आखर खता तो मुद्से हुई है फिर इसकी सजा किसी और को क्यों मने उनके सामने आफसु बहाकर उन्हें तकलीफ क्यों पहुंचाए नहीं नूरी आप यह गम सिर्फ मेरा है इसका इसास किसी और को नहीं होना चाहिए सारा कुसूर मेरा है खान भाई मैं मैं आपको हिना की शादी का मशवरा देती यह बात यहां तक पहुंचती अल्ला की मर्जी के बगर कुछ नहीं होता बीबी गुर्म इना की नसीव में जो लिखा था वह हो गया किसको पता था कि हमारा यह फैसला इना की जिन्दगी को हमेशा के लिए कब के अंधेरों में ठकेल देगा रुक जाओ इना कहां जा रही हो चंदर के दूद लेके जा रही हूं कोई जरूरत नहीं जमन को दे दो बोले जाएगा क्यों अश्रफ भाई आज से पहले तो मुझे किसे ने नहीं रोका तब बात और थे हिना अब बात और है अश्रफ अगर बात सिर्फ इसकी और है कि आज वो पाकिसानी नहोकर हिंदुतानी है मुसल्मान नहोकर हिंदु है चान नहोकर चंदर है तो बड़े शर्म की बात यह आप क्या कह रहें खान बाबा अश्रफ लियां आसमान में चमकते चांद को हम चांद के बजाए चंदर कहके पुकारने लगे तो अल्ला उसकी रोखनी तो कम नहीं कर देता फिर एक इंसान का नाम चांद नहोकर चंदर हो गया तो उसकी तरफ हमारा रवया क्यों बदरने लगा क्या आप वो इंसान नहीं रहा हमारा महमान नहीं रहा महमान, क्या खूब सिला दिया है उसने हमारी महमान नवाजी का वा, उस नमख खराम ने हमारे जजबास से खेला हमें धोका दिया खान बाबा, हमारी हिना की जिन्दगी बर्बाद कर डाली नहीं, ये सच नहीं है अश्रफ भाई, वो अगर चाहता तो वाक़ी तुम्हारी इस बेंट की जिन्दगी बर्बाद कर देता, सोचिए, कोई इसका क्या बिगाड़ लेता वो अगर मेंदी की रस्म पूरी कर देता, मुझसे निकाप पढ़वा लेता, और फिर छुपचाप रात की अंधेरे में हमेशा की लिए गाइब हो जाता हिना, हिना ठीक कह रही है अश्रफ, चंदर चाता तो ऐसा कर सकता था, लगर उसने ऐसा किया नहीं, क्यूंकि वो एक शरीफ और नेक बच्चा है ठीक है, यू ही सही, भाराव उसका यहां रहना मुनासिब नहीं है, उसे कह दीजे कि वो अपनी शराफत का टोकरा उठा कर यहां से चलता बने, दफा हो जाए हमारी जिंदगी से यह इतना आसान नहीं है अश्रफ, जितना तुम समझते हो, वो यहां परदेशी है, अगर यहां वहां सवाल करते वक्त, किसी को उस पर शक हुआ, तो सीधा भसेगा वो पुलीस के जाल में, और इससे हम सब को खत्रा है, यह तुम अच्छी तरह जानते हो, तो फिर क्या कर उठाकर सिकंदर गुल की तरफ रवाना हो जाएंगे, और अगर कोई पूछेगा, तो हम कह देंगे कि हिना के सुस्राल वालों की यह जिद थी, कि उसकी शादी उन्ही की गाव में हो, रास्ते में तुम और रजा चंदर को लेके अलग हो जाओगे, और रात के अंधेरे मे सरहत पार कर वाद होगे, उस वक्त तक हम शहवास खां के अलाके से निकट चुके होंगे, और किसी को कानो कान ख़बर भी नहीं होगी, कि चांद नाम का एक लड़का कभी हमारे बीच आया भी था, यानि कि अब आपने खुन्बे के लोगों को बेवक्त दर्बदर करना च जाते हैं, यहां तक कि मुझे आरजाक को मौच के मुँ में ठकेलना चाते हैं, अश्रफ बेटे मेरा मतलब यह नहीं, माफ कीजिए खान बाबा माफ कीजिए, भाए, भाए, आपके इस मनसूपे में हरके जर्गेश शामिल नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, आप जो करना चाहे करें, खुदा हाफज, अश्रफ, अश्रफ, बेटे इतनी जल्सादी मत करो, आप फिकर ना करें, खान बाबा, मेरे साथ कोई जाए ना जाए, लेकिन चंदर भाए को सरवर पार, मैं जरूर लेकर जाओंगा, तुम अकेले नहीं जाओगे रजाक भाई, तुम्हारे साथ म जे जाए जाए बुम्हारे साथ मैं जाए बाएगे बाएएईगा! चंदर अच्छे से मूँ धोये के नहीं दिखाओ चलो जल्दी से दूद पीलो लो माफ करना इतने दिन से मैं तुम्हें डांसी रही न कुछ आदत सी पड़ गई है इतने दिन का तो मुझे कुछ पता नहीं परापकर डाटोगी तो अच्छा है करोगे पर इतने यकीन करना कि मैंने ये गुना जान के नहीं किया बस यू समझो कि मैं एक तरह की भी खबरी में था एक लंबी नींद में और तुम्हारी उस नींद में खाब मैंने देख डाला फिर कुसूर तुम्हारा कहा हुआ चंदर कुसूर तो मेरा ही हुआ ना अब खाबों का क्या रोना खाब तो आखे तूटते ही है जिंदगी किसी खाब का नहीं थकीकत का नाम होता है और तुम्हारी हकीकत का नाम है चंद ही वो जो सरहत के उस पार तुम्हारा इंतजार कर रही है लेकिन अब उसे ज्यादा इंतजार नहीं करना पढ़ेगा इंशाल्ला बहुत जल्द तुम अपनी चांद के पास पहुंच जाओगे बहुत जल्द मैं अंदर आसकता हूँ तुम बहुत जरूरी बात है अब बोलो अश्रफ मिया क्या कहने आयो इस से पहले कि मैं एक लफ पी कहा हूँ आपको मुझसे एक वादा करना होगा वादा? कैसा वादा? यही, कि जो बात मैं आपको बताने जा रहा है उसका कोई असर मेरे कुनबे पर नहीं होगा आपको वादा करना होगा, दर Listen tell कि आप खान बबाबा, हिना या मेरे खुन्बे के किसी शक्स पर किसी भी किसम की कोई तकलीफ नहीं आने देंगे परना ये राज मेरे ही साथ मेरी कप्र में जाएगा ये क्या बकुवास है जो बताना उसे जल्दी बताओ अलादीन खामोश हम वादा करते हैं तारोगा साब हिना की शादी तूट गई मगर क्यों वो नड़का हिन दस्तानी है खान भापा समझ भी नहीं आता किन लवजों में आप लोगों का शुक्रियाता करूं और जरूरत पी नहीं क्योंकि जो कुछ हमने किया वो इंसानियत का तकाजा था अब जाओ और देर ना करो खुदा आफेज अचा हेना मैं चलता हूँ हाई हिना से रुखसती कैसी हिना तो तुम्हारे साथ जाएगी हिना बेटी तु ये क्या कह रही है क्यों घबरा गएना आप सब हाई चंदर वापिस अपने वतन लौटकर शादी करने वाला है तो क्या अपनी दुलहन के हाथों पे हिना नहीं सर जाएगा ये लो, हिना मेरी तरफ से चांद पाजी के लिए शादी का तोफा सदान भुल भुल नव में जाए सदान असले बहारा सदान असन जवानी रहते सदान सोहबती यौरा रभ जाने किस दावन के लिए ठान सब चुनता है कहते हैं सचे दिल की दुलाई जल्द खुदा सुनता है तेरा अल्ला दी गेवा तेरा मौला दी गेवा खुदा हुआ हुआ लुआ जाने बाले, जाने बाले, जाने बाले क्याने बाले, जाने बाले कि याद जे हम दिये, कि याद जे हम दिये, खुदा की हवाले हो, जाने बाले तेरा अल्ला नी गिर्वा, तेरा खोला नी गिर्वा कोई मश्य तेरा आए, तेरे राहो में कोचे साथ हर अक्टे अपनी मर्ध की बाहो में कोचे साथ हर अक्टे अपनी मर्ध की बाहो में कोचे साथ हर अक्टे अपनी मर्ध की बाहो में तेरा अल्ला नी गिर्वा, तेरा मौला नी गिर्वा कोचे साथ हर अक्टे अपनी मर्ध की बाहो में जहां में कहा लो ऐसे निवाते तुम्हारी मुझा बुला ना सकूंगा तुम्हारा ये ऐसा चुका ना सकूंगा दिये जिन्दगी के, दिये जिन्दगी के तुमीने उचा ले मेरा दिल न चाहे, मेरा दिल न चाहे के तुम से विजा ले दिल बाले, दिल बाले, दिल बाले तुम है दिल के खरीब दूर आखों से हम तन्य हाईयों में बंदे करे तीरिया जों से छो तुम है दिल के खरीब दूर आखों से हम तन्य हाईयों में बंदे करे तीरिया जों से छो पूल से दिल पर, पूल से दिल पर तुम है जाने वाले, ओ जाने वाले जाने वाले, ओ जाने वाले, ओ जाने वाले मेरा पल्या, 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 मेर जुपलाइ… अच्छय चयन्म भई, भुराइस अच्छय दामन हाँ, भुराइस गुराइस जलताओ, आँ कि यας दो कि यहा झानां कर द दो दो तरह कुबूल कर लो कि दरसुल तुम एक बहुत ही मकार और खतरनाक जासूस हो तुम एक बहुत ही खतरनाक जासूस हो खान बाबा हिना और उनके खानदान के तमाम फर्द तुमारे साथी हैं वो सब के सब गद्दार हैं रवाबदीन जाओ और जाकर उस बुढ़्धे और उसकी बेटी को फौरण गिरिफतार करके यहां ले आओ मुल्क से गद्दारी करने वालों के लिए हमारे दिल में रहम की कोई गुझाइश नहीं इंस्पेक्टर साम अरे तुम अब तक गए नहीं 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 तुम रुको देखें इंस्पेक्टर साम मैं आपके हाथ जोड़ता हूं पहले ही मेरी वज़े से उन लोगों को बहुत दुख पहुचा है उन नेक बंदों पर और और सुलमत कीजिए देखें आप मुझे जो भी सजा देना चाहते देदीजे बहले ही मुझे फासी पर लटका दीजे लेकिन लेकिन उने जाने दीजे आप आप जो भी कहेंगे मैं करने को त्यार हूं अच्छा अच्छा तो फिर फॉराँ इस हलक नामे पर दसखत करके अपना अक्बाल जुरू कर लो एक्बाल जुरू यही के तुमें जासूस हो लेकिन मैं जुचा अब दसखत करते हो या ठीक है ठीक है तास्ट करता हूं जंदर पुलीस की हिरासत में कैसे मन्हुत खबर लेकर आये हैं प्रजाग भाई मगर रजाग नहीं हुआ कैसे खान बाबा शाबाज खान को पहले हमारे इरादों की खबर हो चुकी थी क्या मगर कैसे उन्हें अश्रव भाई ने बताया था चची अश्रव भाई ने जो कुछ भी किया बिलकुट ठीक किया खान बाबा बहुत शुक्र कीजिए कि दरोगा सहाब ने इंसे कियो हुए वादे को निभाया और हम दोनों को रहा कर दिया वरना आज हम सब अपने वतन से घद्दारी करने के जुर्में कायत खाने में पड़े होते क्या मतलब अश्रव भाई का शक सच साबित हुआ खान बाबा चंदर वाकई में एक जासुस निकला नहीं यह तुम क्या कह रहे हो दमन अरे सारी दुनिया कहे तब ही मैं ये बात नमानू कभी नमानू चची दिल तो हमारा भी नहीं मानता मगर हम दोनों अभी अपनी और भालूं खान बाबा कब तक कब तक आप दिल की बात मानते रहेंगे आखिर लो भी दिल से उपरत का मका मकाम दिया है तो फिर आप दिमाग की बात क्यूं से आहीं मानते हैं आप तुम ठीब कहते हो अश्रव बाबाजान, चंदर जासूस नहीं हो सकता, इन्हें जरूर को खलस पहमी हुई है, धोका हुआ है इन्हे धोका तो हम सब को हुआ है बेटी, उस एहसान फरामूश को पहचानने में बाबाजान? हाँ बेटी, उसने हमारी हमदर्दियों का वो सिरा दिया, कि आज हमारा इंसानियत से भरोसा ही उठ गया, फिर कभी उसका नाम अपनी जबान पर ना जाना नहीं, रुक चाहिए बाबाजान, चंदर बेकुसूर है, बाबाजान चाची, चाची, आप समझाएए ना बाबाजान को, आप तो चंदर को अच्छी तरह जानती है चाची, चाची, आप लोग मेरी बात क्यों नहीं सुनते, मेरी बात क्यों नहीं सुनते चंदर बेकुसूर है, चंदर जासूत नहीं हो सकता, चंदर बेकुसूर है, मैं जानते हो चंदर बेकुसूर है, आप मेरी बात क्यों नहीं माते, या अला, मैं क्या करूँ और यह क्या गड़ी है मुझे इसकी आतत नहीं है चाहिए आतत नहीं है तो डाल दीजिए क्योंकि कल तुम्हें ठीक पांच बजे मेरे घर पहुंचना है क्यों पापा मुमी तुमसे मिलना चाहते है क्या अरु वह जिर्फ वक्त पर आ जाईएगा हुदूर महरबानी होगी और मैं तुझे सारे घर में ढून रही हूँ अब चल बैटी वो लड़के वाले कबसे तरह इंतजार कर रहे हैं और मैं जो सदियों से इंतजार कर रहे हूं किसी का तुम्हें से नाम हवाला साथ तु यहां क्या करने आई है तु चंदर परकाश से मिलना है तुसे यहां क्यों मिलने आई है चंदर परकाश से मिलवाने में मेरा क्या फाइदा होगा ही ना बीबी ले लीजे हुजूर चांदी का है जल्दी जाने तो हुजूर आ जाएंगे शुक्रिया हवालदार साथ नबाब दीन तु अब भी हरकुता से बाज नहीं आएगा तुम्हें क्या कर रही हो तुम्हें यह नहीं आना चाहिए था क्यों डर लगता है कि तुम मुझसे जूट नहीं बोल पाओगे जूट किसा जूट जमाने भर से तो तुमने कह दिया कि तुम जासूस हो और उन्हें मान भी लिया पर मैं जो नहीं मानती उसका क्या ना मानने की कोई वजह मैंने हरस नामे पर खुद दस्तकत किया है कबूल किया है कि मैं एक जासूस हूँ ठीक है फिर मेरे सर पर हाथ रखकर एक बार और के दो यही बात नहीं हिना का इतना ख्याल है उसका ख्याल क्यों नहीं करते जिसने तुम्हारे इंतजार में अपनी जान हरकान कर ली होगी मैं मजबूर हो हिना अगर मैं एक बाले जुरुम ना करता तो शहवास कान खान बावा और तुम्हारे सारे कबीले को बरबाद कर देता नहीं चिन्लों ने मुझे एक नहीं जिंदगी दिये मैं उनकी बरबारी की वजे नहीं हो सकता मेरे पस कोई रास्ता नहीं था और कोई रास्ता है भी नहीं है जे लोग चल्दीसे चांद बाजी के नाम चिछी लिकतो वो यखीनन सरकारी मेत्मों के जरी सारी बात साफ़ कर आलेगी इंसाफ हो जाएगा चंदर इंसाफ हो जाएगा ऐसे क्या बेखते हो चंदर मैंने तो दुखों का पाहर तोड़ दिया तुम परेना और तुम हो के मेरा ही दुख तुम से साहनी जाता तुम मेरा संदेशा लेकर जाओगी मेरी चाननी के लिए मेरी बिछूड़े का दर्द, मेरी दिल के पुकार, खुद तुम पहुचाओगी मेरी चान तक भाई अब इतनी मुश्किल से थोड़ा सा वाख मांग कर आई हूँ और तुम हो के बाते बनाने लग रहे हो चलो जल्दी चिठी लिखो लो ना, जल्दी करो लो अब लिखो ना, जल्दी करो लिखो ना, जल्दी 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 चिखिए ने दर तुप राखवानी ले जा ले जा समेरा सुन यार जा चिखिए ने दर तुप राखवानी ले जा ले जा समेरा सुन यार जा सने बातुन यार जा पन्ले बिच्छ आगर दे, आपकाने में नुकर दे पन्ले बिच्छ आगर दे, आपकाने में नुकर दे इश्च पे मुश्च छुपाएं नहीं छुपरे फिर फिराद, फिर फिराद, जान जाती है दुनिया फुट पे लगाने चाहे तारी कोई चुपरे फो मुटा पच्छ आती उगलगाई प्यारा चिथिये, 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 दर्चुपरा अकवालिये ले जा, ले जा, सनीना सुनियार जा ओ, ले जा, ले जा, सनीने सा सुनियार जा ले जाती है खिरने सुनियार आवे लावे छोड़ा कोई बिछरे नयार से सुनते है आसों का रिशता है प्यार से आसों के दर दिके आसों के दर दिके शोले धनी पुछते हरो रभा पात चंगी लब इंतजार से ओ दुख देना ना किसी को इंतजार जा जिखिये दर दिके राख वाल ये ले जले जा सनीरा सोनी आरजा जिखिये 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 मैंने इस चिट्टी पट टिके लगा दिया बैटी, बाहर इसे बक्से में डाल देना, शाम की डाक से रवाना हो जाएगा बहुत शुक्रिया चाचा, खुदा हाफिज अस्सलाम आलेकूम जनाप क्या आप बता सकते हैं कि अभी अभी वो लड़की जो खट डालकर गई है, वो किस नाम और पते पर था? अहां क्यों नहीं, मैंने खुद अपने हाथ से उसलिफा फेबर लिखा था, खट किसी चान निकॉल के नाम था और पता शरी नगर का शरी नगर देख बेटी, दुनिया में रहना है तो दुनियादारी भी देखनी पड़ती है, तू अपनी छोटी बहन सुधा के बारे में सोच, अगर तू कुवारी बैठी रहेगी तो उसकी शादी कैसे होगी, और फिर सुरेंद्र कोई आजनभी नहीं है, दरसल हमें उसका एहसान मा मांगने आया, इसलिए न, कि वो चंदर का सच्चा दोस्त है, वो तेरा दर्द समझता है, जस मा ने अपनी कोग से जनम दिया, अगर वही तेरा दर्द नहीं समझ सके, तो कोई और क्या समझेगा, खना साब, एक एक अप चाय और हो जाए, नहीं नहीं कॉल साब, वैसे बहुत देर हो चुकी है, अब तो, सुनिए, वो चांदनी कुछ कह रही है, हाँ हाँ कहो, वो सुरेंद्र से बात करना चाहती है, मैं आसा, शुक्त, हाँ, चांदनी जी, कहिए, मैं हाजर हूँ, सुहिंद्र जी, आप चंदर के दोस्त है, इसनाते आप मेरे भी दोस्त हुए ना, जी, जी हाँ, बिल्कुल, तो मैं अपने मन के बात, आप से साफ-साफ कह देना चाहते हूँ, हाँ, कही न, प्लीज, सुरेंद्र जी, आप इसलिए मुझसे शादी करना चाहते हैं, क्या आप मुझे खुश देखना चाहते हैं, बात अकेले आप ही के नहीं है, आपके माबाप, आपकी छोटी बहन, सब आपके दुख में दुखी है, सब यही चाहते हैं, और मैं भी, क्या फिर से जी उठें, खिल उठें, आखिर, जिंदी की कभी यही तो दस्तूर है, कि आज को देखा जाए, आने वाले कल को देखा जाए, और जो बीच चुका है, उससे भूलानी की कोशिश की जाए. लेकिन चंदर मेरे लिए बीते हुए कल की बात नहीं है, सुरेंडर जी, वो तो मेरा वर्तमान भी है, और भविश्य भी, मैं चंदर से प्यार करती थी, करती हूँ, और मरते दम तक करती रहूँगी, चाहे वो लोट कर आए, या कभी ना आए, अब आप ही बताईए, सुर और शादी किसी और से कर लूँ, रही बात मेरे बाब आप की, तो ये तो कितनी स्वार्त की बात होगी, कि मैं उनका दुखतूर करने के लिए आपको, आपके सारे परिवार को अपनी दुख के लपेट में ले लूँ, इससे तो कुछ और भी दुख होगा, कि ये चाहते है हर्गिज नहीं, ये मेरा मकसद नहीं था जानती हूँ, इसलिए सुरेनर जी, मैं जैसे भी हूँ, ठीक हूँ मेरे पास, मेरे चंदर की यादों का खसाना है, उसके गम का जाहरा ही बहुत है मेरे जीने के लिए देख लिया ना हमारा निशाना चंदा, तो आपने मारा है इसे उरते परिंदे मार गिराने में तो, तुम्हारे इस गुलाम का वाकई कोई जवाब नहीं है चंदा हाँ, बड़ी मर्दानगी का काम किया है आपर, इसे चलकर हल्दी चुना बांध लो, शायद बच चाएं शाहबास खान की मार से बचना, नामुम्किन है खलत सोचते हैं आप दरोखा जी, मारने वाले से बचाने वाला बढ़ा होता हाँ, किसी किताब में हमने भी कुछ ऐसा ही पड़ा था, लेकिन जिन्दगी किताब नहीं होती चंदा वरना कोशिश तो तुमने उस जासूस को बचाने की बहुत की थी, क्यों? चंदर जासूस नहीं है दरोखा जी बिल्कुल ठीक कहा तुमने, उस कमबख्त ने इतनी मार खाई तब भी खामोश रहा लेकिन जब उसे मैंने ये धंकी दी, कि मैं तुम सब को वतन से घद्दारी करने के जर्म में गरिफतार कर लूँगा तो उसने तुम सब को बचाने के लिए, हलफ नामे पर दसकत करके, अपने ही खिलाफ हमें सुबूत दे दिये, जजबाती निकला बेवकूफ हाँ दरोखा जी, आपकी नजर में जजबाती या बेवकूफ होना एक ही तो बात है अब देखना, उससे मिलेगी सदाए मौत और हमें मिलेगी तराकी देख लीजेगा, चंदर की सचाई दुनिया के सामने आकर रहेगी अच्छा, मगर ये सचाई दुनिया के सामने लाएगा कौन, तुम या चंदर का लिखा हुआ, ये खत खत? मेरे अलाके में मेरी मर्दी के खिलाफ कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता समझी चंदना अगर तुम चंदर को वाकई बचाना चाती हो तो उसकी सिर्फ एक ही तरकीब है तरकीब? अपने बेवपूफ पाप से कहो कि अब वो खुच चलकर तुम्हारी शादी का पैगाम लेकर आए हमारे पास क्या? क्या आपने ये सब इस नाजीज के लिए क्या? तुम तो वो चीज वो चंदना जिसे देखकर अच्छे भले इंसान का इमान डगमागा जाए मेरी बात गौर से सुनो पर सुच अंदर की पेशी है अगर एक हफ़ते के अंदर-अंदर हम दोनों की शादी हो गई तो मैं शादी की रात बतार मू दिखाई उसके खिलाफ सारे सुबूत तुम्हे देदूगा और चंदर बच जाएगा और अगर ऐसा नहीं हुआ चंदना तो यकीन जानो पेशंदर को फांसी के तखते पर लटका कर ही तम लूँगा सोच लो चंदना अब चंदर की जिंदगी और मौत का फैसला सिर्फ तुम्हारे हाथों में है खुदा आफिस नहीं बेटी यह मुझसे नहीं होगा हर्चिस नहीं होगा बाबाचार नहीं बेटी तू चाहती के मैं तुझे जीते जी जहनलुम की आग में धकेल कर मौत से बत्तर जिंदगी कहवाले करतू मुझे थोड़ा सा रहम खा बेटी मैं तेरा बाप हूँ और एक बाप अपनी बेटी को शादी का मुबारक जोड़ा पहना के दुखतर करता है मौत का कफर नहीं तुझे खुदा रुसूल का बास्ता बेटी मुझे इतनी बड़ी सदा मत दे ठीक है बाबजान अगर आपका ये फैसला है तो फिर मेरा भी फैसला सुन दीजिए अगर दरोगास साब से अपने मेरी शादी ना कराई तो खुदा कसम मैं अपनी जान दे दूँगी खान भाई ये आप क्या कर रहें बेगरत बेहया लड़की यानि बाप के जजबात का एसास ही नहीं इसलिए हमेशे इतना लाग प्यान दिया था क्या आज तु मेरी जिन्दगी का अजाब बन जाए बस कीजे खान भाई बस कीजे पहले इस खरीब से ये तो पूछी कि इस नहीं यका यकर सुमय दारोगास से शादी का फैसला किया क्यों बेटी हिना तु उसके लिए इतनी बड़ी खुर्बानी देना चाती है जो तेरा कभी हो ही नहीं सकता क्यों बेटी क्यों चाची चंदर ना कभी मेरा था और ना कभी होगा मैंने तो खुदों से हमेशा उसी लड़की के नाम से पुकारा जिसकी अमानत बनकर वो मेरी जिंदगी में आया था और अमानत में ख्यानत करना अल्ला के नजर में गुना है जाची अगर प्यार अल्ला का बनाया हुआ सबसे यजीम जजबा है तो फिर दो प्यार करने वाले दिलों को मिलाना यगीनल सबसे बड़ा सवाब होगा मरहबा बेटी मरहबा काश हर इंसान के सीने में हिना का दिल होता नहीं नहीं या अल्ला मैंने तो तुझसे अपनी बेजी के लिए खुशिया मांगी थी दूआ मांगी थी कि उसकी राह में तो फूली फूल बिखेर देगा काटे नहीं एए मेरे मालिक अगर यही उसकी तख़दीर का फैस्ला तो बना ले ऐस्ला वर्ना यारहीम तेरे रहम से मेरा खीदा हमेज़ा हमेज़ा इसकिन यह उट जाएगा पापजान, मेरी तकबीर का फैसला तो आपने उसी दिन कर दिया था जिस दिन आपने मेरा नाम हिना रखा करता है तू मुनसिपे सब दिल मिल जाएगा तो पूछेंगे हम किस बिना पे जिन्दगी का फैसला करता है तू मैं हो कुष रंग ही ना क्या ये कुष रंग ही ना जिन्दगानी में कोई रंग नहीं मेरे बिना मैं हो कुष रंग ही ना क्या ये कुष रंग ही ना कर तू में हृईएभा तू कर दा में है कर दिल आइढ ma हरसे गिलिया, और हसे समसी में नई, रंग लाने के लिये, दोनो पिती लो, रंग लाने के लिये, दोनो पिती, के लियाँ के में लिये, रंग लाने के लिये, के लिये दियाँ कोषिध आयाखने के लिये, दो कर दो, चारी एंग सो चीजिद कर दो क्या हुआ चाचे आप लोगों की आखों में आसु क्यों है यह तुमने ठीक नहीं किया श्राफ सिर्फ एक बेबुन्याद शक्त के बिना पर एक मासुम इंसान को मौत के मुह में धकेल दिया तुम किसकी बात कर रही हो चाची उस फरेवी चंदर की हां मैं चंदर की ही बात कर रही हूं अश्रा जिसे तुने शहबास खान जैसे जल्लाव के हवाले कर दिया ताकि वो इस मौके का नाजाइस फायदा उठाकर हम सब को अपने मकारी की जाल में फास सके अगर दारोगा साथ चाहते तो हमें वाकई फास सकते थे चाची कानून के बेरहम जाल में मगर उन्होंने ऐसा नहीं किया रजाक और जमन के रहाई इस बात का थबूत है वो तो सिर्थ उसकी एक चाल थी धोका था अश्रा और ये बात किसी और ने नहीं खुद शैभाद हिना को बताई है चंदर ने हम सब को कानून से बचाने के लिए खुद को कुर्बान कर दिया हमारे नमक का हक अदा किया उसने और अब उससे रहा करने की जो कीमत वो कमीना शैभाद खाल मांग रहा है तू सुनेगा तो तेरी रूख काम उठेगी पर इत कली जब भर जाए पड़ेगी क्या कि अश्राव तू तो जासूस पकड़वाने गया था ना पकड़वा लिया जासूस देख लिया अपने शक का अंजाम अब तेरी कीकी सजा तेरी इस मासुम बहन को भुगतनी पड़ेगी श्रबास खान जैसे जल्लाक से शाधी करके उसके जिंदगी जहन अइसा नहीं होगा इना पहन अचान नहीं परिश्टा नहीं जो गलती ना कर शकूंग यह अलेकिन मेरी गलती की सजा तुझे मिले इसा नहीं होने तुबाथ मैं तेरे सर पे हाथ रखके कसम खाता हूँ कि चंदर को उस मकार शेवास खान की गायद से आजाद करवाके सरहत पार मैं करवाऊंगा चाहे इसके लिए मुझे मेरी जान क्यों न देनी पड़े हाँ अर्यो गाड़ी का रास्ता क्यो रोग रखा है पहल गाड़ी का पहिया निकल गया है शाइबाज खान खान बाबा फिर गाड़ी उठा कर एक तरफ कर दो हमें अदालत पहुशने में देर हो रही है अरे इतनी ही देर हो रही है तो अपने आदमियों को भेजो ला हमानी मदद के लिए इतनी भारी बैल गारी हम दोरो कैसे उठाएंगे बला लवाबदीन हुजूर सिपाईयों से फारन राशा साफ करवा दो आव सब लोग चलो जल दे जल दे जल दे चल चल अरे तुई यह रूप जा वुदू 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 यह कोई तरिका है हाँ अरे हटाओ नाश्को हमारी जामान को के को iblia अरे खरो वाल अरे प्धिस छूल कहीए हम आपनोछन कोवा अरे क्वारी जालुदू विल्यो अरे चलो अरेजのниगत जाılmış है, मिर ओुला? यहालाए! लब बब बबदीन! तुम इस सरबसे बीचे करो मेडर से बीचे आताओो! नो थूर! मुस्तुफा! दी! तुम ले बनो को गरफ़तारकाओñ जी तूर। जमन, ये लो, चंदर आपने वासकर मुझे दो, अरे वक्त नहीं है वासकर मुझे दो धिना, तुम चंदर को लेके पीरा वाली टेकर पर पहुँचो, हम पुलिस से पीसा चुड़ा के रात होने से पहले महाँ पहुँचते हैं, जमन इस तरफ, बरदक इस तरफ, आउ आशन! श्विर्ण चुड़े! आउसमन! चौँ चौँचो! कर दोब कर 사 dobrý तका प्सुल प्सूश से बस्याटर के compete कर दो कर दो आससर्ण दो झाल प्रुप्चार चंदर प्रगाश्ष! अश्राइब! अश्राइब? अश्राइब! श्राइब! अश्राइब? कर दो च्राइब! में धोगा देकर भाग गया है तुम हेड़कॉर्टर से स्पेशल फूर्थ बुलवा कर सारा इलाका च्छान मारने का हुकम दे दो हुजूर चंदर प्रकाश की सीवी सूरत में सरहत पार ना कर पाई बहुत पेदर हुजूर हुजूर वह दोनों सेक्टर फॉर में ट्रॉली की तरफ जा रहे हैं हेलो चार्ली हेलो चार्ली मैसेज वो देखो चंदर कि एंदर में को चंदर को चंदर कर सिसे कर अँचर और शचेश कि मैसे कि एंदर कि एंदर आवे जया जगे आवे जया किया कि जय दिते हूस जय दिते हूस जल्दी चलो ये क्या कर रहा है? उस तरफ जाकर गारी लेकर आता हूँ नहीं जाकर तुम्हें जाकर बत्रा है कोड़ कुछ जारा नहीं है ना संबल के चंदर संबल के संबल कर दो कबिए। कि कबिए। कि यूँ आति यू सु ओू तर हो अगड़ साध। टूल मौं यू फद तो होपो तोange आति च। कि यू लू अ अगर कि यू अवड़ पा यू Hmas यह! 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 यहां ए요 यहां ए लुड़ लुड है. लुड़ है. आप! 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 यहां ल mı? कि. आबाए आए प्लगा कुछ पू़ प्रुछ प्रुछ पुछ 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 बखल पुछ ंग पमग मैश तब मैश हु後 हु क्यां था कि अ कि अपधार चुछ आप तो कि अ हुआ कि ने पुआ है इस और अ अलो चारली हलो चारली मेसेज को ट्रॉली पार करके पार के दूसरे कुरफ आ रहे है चलो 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 आओ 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 कि मुग्या देखायो कुछाओ कि जंद्रप्रकाश हमें मालूम है कि तुम यहां छुपे हुए हो बाहर निकलने के सारे रास्ते बंद कर दिये गए है अब तुम्हारे आगे सिर्फ एक ही रास्ता है कि तुम अपने आपको हमारे हावाले कर दो चंद्रप्रकाश हुजूर यहां जोर से चिदाना मुनासिब नहीं है हमोश यहीं बदला चुकाया तुमने नेक और भोले भाले कबीले वालों की शराफत का अच्छ तुम्हारी वज़ा से खान बाबा गिरफतार कर रिये गए और तुम्हारी वज़ा से पेचारा अश्रफ अपनी जान से गया अश्रफ पाइचाना जो हाल अश्रफ का हुआ वही खान बाबा का होगा और वही हिना का भी बेतरी इसी में है कि तुम अपने आपको हमारे हवाले कर दो मैं वादा करता हूँ कि खान बाबा और हिना को छोड़ दिया जाएगा अब भी मौका है चंदर प्रकाश अब भी मौका है इस्पेटर साथ मारा हूँ चंदर ये क्या करे हो रुक जाओ जो तवाही मेरी वज़े से हुई है वो क्या कम है ना नहीं बस अब और नहीं और नहीं अगर मेरी जान लेकर वो तुमको और खान बाबा को छोड़ देता है तो इस ओदा बहुत सथा है ना चंदर तुम समझते क्यों नहीं हो उस कायत्की मत करो वो बेइमान है जूट बोलता है क्या पता इस बार वो सची बोल रहा हूँ लेकिन तुमे और खान बाबा को बचाने के लिए एक कोशिश में जरू करों को छोड़नों मजा जैना चंदर, मेरी बात सुनो. चंदर, रूख जाओ. चंदर, रुख जाओ मेरी बात सुनो चंदर, पाध जाओ लिनाख वही रुख जाओ चंदर प्रकाश नहीं न रुक जोड जमाल खौर बच गेला किस से कहता तुमसे गोली चलाने के लिए तकलती हो गई हुजूर एमक कहीं का नमाकूल वरण अपने आद्वियों से कहो के रास्ता साफ करें जी हुजूर शाबाज खान कहा है जी वो अभी अभी इदर से निकल के गए है और उन फराजियों का पता लग गया हुजूर क्या मतलब उस जासूस के साथ कुछ और लोग भी है क्या जी वो पास के कविले के एक लड़की है हिना काउन हिना हिना मेरी बेजी है हुजूर आप इस वक्त रह्मत का परिष्टबत क्या है लिल्ला उसकी मदद की दिये उसकी मासूम जान इस वक्त बेमजा खत्रे में है हुजूर बेवजा जी हुजूर वो बिलकुत बेकुसूर है ओए अपनी बकौास बंकर हुजूर आप इसकी एक न सुने इन सबने मिलकर उस जासूस को फरार करवाने की साधिश की है इन सबने मिलकर क्यों बड़े मियां आपकी बेटी एक जासूस की मदद कर रही है और आप उसे बेकुसूर बता रहे है जंदर जासूस नहीं है यह हुजूस शिर्फ शालात कर शिकार है यही दुसारा मखेला है और यह सब फरेब उस मकार शाबाज खाह के ख़़ा किया हुआ है शिर्फ अपने जाभी पाइदे के लिए तुम्हारा मतब है कि मुझे शाबाज खाह के चुंगल से छोड़ाने के लिए तुमने उससे शादी करना कबूल कर लिया था और इसलिए खान बाबा और श्रफ ने मुझे फरार करवाया ताकि तुम्हे उससे शादी न करनी पड़े तुम चुप क्यों हो जवाब दो है न देखो मैं यह बात समझ नहीं पा रहा हूँ मुझे आजाद करना क्या इतना जरूरी था कि तुम अपने आपको जिंदे की भर के लिए उस कमीने के हवाले कर दो तक कि वो लगातार तुम्हारी बोगिया लूशतर है और तुम्हें सब कुछ किया मेरी निये क्यों जवाब दो है न हर सवाल का जवाब देना जरूरी नहीं होता चंदर तुम्हें खुदा का वास्ता है चंदर अश्रफ भाई जान की मौत जाया मत होने देना बापा जान की दुआएं जूटी मत करना चंदर हिना का पिस जाना तो उसकी किसमत ही सही पर उसकी रंग का निखार तो नहीं था ठु़र가 चंदर बादा करो बादा करो कि तुम यहां सेी निकल जाओगे अपनी चान नी से जामिलोगे और कुई रासा नहीं है तुम्हे जाना होगा तुम्हे जाना हीह होगा अगर ऐसा नहीं हुआ तो मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूँ लिचंदर, कभी नहीं आओ एदा चलो चंदर, चंदर को देखो कर फिर चंदर को जा हुआ आओ तुम्हें च्छिए तुम्हें तुम्हें खेट कि यह नहीं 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 आप है सिपाई है आप क्या करें फिर तो बेतर ही होगा कि रात होने तक यहीं इंतजार करें कि अच्छने काल श्लीनगर मिस चांदनी काल श्लीनगर झालो, जिए आपरेटर, झाल मेझे एलो । हेलो इकबाल हाँ इकबाल हमने दिल्ली एमेसी से चंदर प्रकाश के बारे में सब कुछ मालूम कर लिया है यह सच है कि एक्सिदेंट हुआ था और उसी दिन से वो लापता है इससे साफ जाहिर होता है कि उस पर जासूसी का शक करने की कोई गुजैश नहीं है आईसे बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया खुलाहाफेज खान साब लगता है आपने जो कुछ बताये बिल्कुल सच है हाँ अल्ला ने चाहा तो बच्चों के साथ कोई नाइंसाफी नहीं होगी मैं खुद मौके पर जा रही है सारा मलबहट आदिया गया है हुजूर आप चाहें तो अंदर जा सकते हैं हुजूर फोलिश चौकी से आपके लिए पॉल है आ नवाबदीन बोलो क्या बात है ओबर हुजूर बहुत बुरी ख़बर है सुपरिंटरेंस साब को सारी असलियत का पता चल गया हुजूर अलो आ नवाबदीन तुम्हारी आवाज बिल्कुल नहीं आ रही है तुमने जो कुछ भी कहा मैंने कुछ नहीं सुना समझ गए ओर एन आउट कितनी दुख की बात है यह चिन हादों पर महंदी सजनी चाहिए थी आज उनी हादों को मेरी वज़े से खून से लाल होना पड़ा चंदर कोई देखे तु समझे कि हिना क्या चीज है जिसे अपना रंग दूसों पर लुटा देने में ही मजाता है तुमने हिना साबित कर दिया कि सद्धादे जमीनों को भले बाटती हो दिलों को नहीं बाट सकती है बहुत खोश होगी चांद तुमसे मिलकर हाई चांद पाजी से तो मुझे मिलना है जब तक मैं अपने हाथों से उनके हाथों में मेहंदी न लगा लूँ तब तक मेरा काम पूरा कहा होगा चंदर के चंदर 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 चलियोच जाव पुर्जाए हजूर आगे सरहद का इलाका शुरू होता है अमारा वहाँ जाना मना है वावोश वो हराम गदा शाबास राम को दोगा देकर जिंदा निकल जाएगा नहीं आओ पुरे कुछ अंदर पुरे ही सरहद चलो पाकिस्तानी पुस्तानी बुके पुरेख। पाकिस्तानी पूस्तानी पुरेख। पाला इंचारली ऑर्प्रीली को अंदर यहां फाइरिंग शुरू हो गई है सर, आपकी पोस्ट पर फाइरिंग हो रही है कर दो होगा यहाँ यहाँ दो प्रश दो एफासी हमाटा, कि झाले, कि झाले खोड़ा दो अॉजाए़ा है। जीस भाइ! इस भायर किता हो थेजे खायर कितेडियों छ डड़ी स्हवायर किता ही know चंदर? रामसिंग! सेर! बारक्स में जाकर चांदी में सब्लियाओ हरी आप जी सेर! रुक जाओ जाओ चावाँ खान! सेर! Oh! Ouse… रिना? रिना! रिना? आओ चंजो रिना! इना… मुझे, बार्लिट एंटी मुझे ! रहाततु खी वेर रिना Nine, तुमने यह सब क्यो क्या? क्यों, क्या? मेरा वक आगिया, चंदर. नहीं है न, तुम मुझे यूँ बीच रास्ते छोड़कर नहीं जा सकती है, नहीं जा सकती है, हाँ. बीच रास्ते गा, चंदर, तुम सो अपनी मंसल तका पहुँचे, और मेरी मंसल खुच चलकर मुझ तका गई है. रिमार नहीं, नहीं, नहीं नहीं, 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 नहीं . चंदर, चंदर. चंदर चंद बार जी खो, तुम ताहर देना . उंत्य, उंत्य के ए... उंत्य peng에 एमना उंत्य के एन्हा, झाला के परेमादों उंत्य मेने बहरे कावी एंप जादिया नहीं एन्ह एन्ह नहीं एन्ह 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 एला लाला, लाला, मुहम्मादा, रसूल आला चंदर, यह सब कुछ समझ भी नहीं आया समझ तो मुझे भी नहीं आया, यह सब क्या हो गया क्यों हुआ ही ऐसा इतनी सारी गोलिया इस नेक मासूम फरिष्टे जैसी लड़की के जिसम में क्यों दाग दी गई क्यों किसकी थी यह गोलिया और और वो गोली किसकी थी जिसने इस बेगुना की जान ले लि इंदुस्तान की गोली थी या पाकिस्तान की न Adi वो तो सिर्फ वहश्यत की गोली थी, जो इंसानियत के कलेजी में जा लगी, नफत की गोली थी, जिसने महबत को और शराफत को मिटा दिया, खतम कर दिया, बड़ी शरम की बात है यह, बड़ी शरम की बात. पूछतो इंसान गोली बनाता ही क्यों है किसी ना किसी की जान ही ले सकती है बस किसी को जिन्दी की तो नहीं दे सकती तो फिर गोली क्यों बनाता है इंसान अगर आज मुम्किन है कि इस धर्दी पर हम सब अमन से चैन से खुशी से जी सकते हैं तो फिर क्यों तकलीफों का जंग का चुराओ करता है यह इंसान क्यों अब उन्ट कीजिए बंद कीजिए यह दिलू को अलग करने का खेल यह नफरत ऐरूत इस एक अग लगा कर तमशा देखने का खेल बंद कीजिए बंद कीजिए आख आख अगर हिना का पिस जाना तो उसकी किसमत ही सही पर उसके रंग का निखार तो तुमारे हाथों में है ना तुने मिट मिट के भी पाया तो वपाओं का सिला तेरा खुश रंग कभी तुझ को मैं असर ना हुआ तुने आरा का मुकदर तो तारा लेकिं तेरे हमरा कभी देना मुकदर ना हुआ को है खुश रंग हिना क्यारी खुश रंग हिना क्यारी खुश रंग हिना क्यारी खुश रंग हिना जिन्देगानी निकोई रओनेनी तेरे लिना तुरे उशे रओने लिना चारी उशे रओने लिना है वी सुन्देगा थमाइगाऊनी कीकश वाल बाब बाब बाल